तंत्र के अंदर जो है बहुत सारे बहुत सारे पद्धति है। अच्छा, ऐसे हम लोग का जनरल एक आइडिया रहता है कि तंत्र मतलब कुछ ये वो कर दिया, मतलब कुछ मांस या मदिरा ये सब का प्रयोग कर दिया। ये एक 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 आचार है, एक पद्धति है। अच्छा, ये भी इफेक्टिव है, लेकिन सिर्फ ये ही नहीं है। अब बिना इस सब के भी तंत्र साधना कर सकते हो। बहुत बड़े तांत्रिक उपासक अभी भी है इस देश में जो लोग एकदम बिना उसके भी पूजा करते हैं। ये सही चीज़ नहीं है, कुछ भी जो भी हो रहा है ये सही चीज़ नहीं है। तो एकदम से गुस्सा आ गया एकदम दिमाग में, और गुस्सा आ गया। मैं उनको बस बोला कि ऐसा है कि जो भी आप कर रहे हो मुझे तो पता नहीं है, लेकिन ये सब एकदम बकवास है। अरे इतना तो मैं गारंटी दे सकता हूँ कि अगर मेरा गुस्सा आ गया, जो देवता को मैं पूछता हूँ वो भी गुस्सा हो जाएंगे और फिर आपका सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। इतना गारंटी मेरा है आपको। आप चाहे कितना भी तंत्र साधना कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, हिमालय के ऊपर भी चढ़ जाइए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा अगर दिमाग ख़राब हो जाएगा, जिनका पूजा मैं करता हूँ वो आपको नहीं छोड़ेगा।
दोस्तों, जो गेस्ट आज podcast पर आए हैं, इनके साथ हमने चार इंग्लिश एपिसोड बनाए हैं और ये हमारे सबसे ज़्यादा ब्लॉकबस्टर podcast बन चुके हैं इंग्लिश चैनल पर। अगर ये पहली बार है कि आप राजर्षि नंदी सर का नाम सुन रहे हैं तो आई प्रॉमिस यू आप बहुत सरप्राइज हो जाएंगे इस एपिसोड के एंड तक। आप चौंक जाएंगे, आपका माइंड थोड़ा सा बेंड हो जाएगा और आप बहुत कुछ सीख कर जाओगे। अक्सर हम hinduism की बातें करते हैं, सनातन धर्म की बातें करते हैं, पर तंत्र की बातें बहुत कम होती है इंटरनेट पर। अगर आपको असली तंत्र के बारे में जानना है तो एक्सपर्ट से जानिए, एडवांस प्रैक्टिशनर से जानिए। देखो, जब हम ऐसे डार्क टॉपिक्स को लेकर एपिसोड्स बनाते हैं, मेरी इंटेंशन ये नहीं है कि हमें हमारी ऑडियंस को डराना है, ऐसा कुछ भी हम नहीं सोचते। हमें बस आपको अलग अलग सब्जेक्ट्स के बारे में ज़्यादा सिखाना है। और इन सारे एपिसोड्स के एंड में हमेशा एक ही लेसन निकल के आता है कि अगर आपने अब से ही अपनी मेडिटेशन जर्नी, अपनी प्रेयर की जर्नी, पूजा पाठ की जर्नी, अपनी मंत्र चांटिंग की जर्नी स्टार्ट करी, उसी इंटेंशन के साथ पिछले दो सालों के लिए हमने हमारी meditation app level super mind develop की है। नीचे दिए गए लिंक से एक फ्री ट्रायल मिल जाएगा आपको। hindi में मेडिटेशंस आपको मिलेंगे और भारत के हर रीजनल भाषा में मेडिटेशंस होंगे Level SuperMind पे। डाउनलोड कीजिए। पर अभी के लिए बस बैठ जाइए और एंजॉय कीजिए, सीखिए हमारे तंत्र स्पेशल से राजर्षि नंदी सर के साथ।
Rajarshi Nandy sir, TRS Hindi में आपका स्वागत है।
नमस्ते।
कैसे हो सर?
बस बढ़िया एकदम।
कल हमने आपके साथ तीन बहुत ज़्यादा पावरफुल podcast रिकॉर्ड किए।
हम्म हम्म।
इस podcast का मिशन ये है कि hindi ऑडियंस को भी पता चले कि आपके तीन ज़बरदस्त podcast हमने इंग्लिश में किए।
जी।
This is an introduction to you.
ji. ठीक।
Hindi audience को क्या कहना चाहोगे पहले?
आ, कि I hope आप एंजॉय करें ये podcast और will see.
Okay, तारा दिव्याय नमः।
तारा दिव्य नमः। और माँ तारा तो यहाँ पे विराजमान है एकदम सामने, तो उनके ब्लेसिंग से I hope कि ये podcast बहुत ही बढ़िया होगा।
Um, आपने कल ही मुझे ये मंत्र सिखाया और आज मैंने मेरी मेडिटेशन में इस मंत्र का जाप किया।
हम्म।
um, जिस स्टेज की मेडिटेशन तक मैं पहुंचा हूँ भगवान के आशीर्वाद के साथ, I feel कि जब आप एक नए मंत्रों को इंट्रोड्यूस करते हो अपने मेडिटेशन में, तो उसके इफेक्ट्स हल्के हल्के से तुरंत फील होने लगते हैं, उसकी वाइब तुरंत फील होती है। माता के मंत्र, स्पेशली तारा माँ के मंत्र, इतने ज़्यादा पावरफुल कैसे हैं, इत, इतनी ज़्यादा ताकत कैसे है उनमें?
तो सबसे पहले ये है कि आ, हम लोग जैसे माँ तारा को देखते हैं तो उनको हम लोग महाविद्या कहते हैं। तो एक होता है विद्या, विद्या यानी जो नॉलेज है, और महाविद्या है जो उनसे भी ऊपर है, नॉलेज से भी विजडम है। इतना पावरफुल विजडम है, ज्ञान है ऐसा कि जो आ, किसी को भी आ, मोक्ष तक लेके जा सकती है, वो ही है तारा। तारा आ, जो संस्कृत में जो धातु से आता है वो है कि जो तारती है, अर्थात जो आ, आ, कोई संसार में कोई भी प्रॉब्लम हो, एनीथिंग जो भी चल रहा है लाइफ में, पूरा लाइफ स्ट्रीम में आ, जो शक्ति आपको गाइड करके, आ, जैसे कि मान लीजिए ये एक एग्जांपल लीजिए कि आप, आप ओशन में आप कभी ट्रैवल कर रहे हो, आप एक सेलर हो, बोट लेके आप जा रहे हो एटसेट्रा, कुछ चल रहा है और बीच में तूफान आ गया, ये आ गया, तो होता रहता है, जैसे कि ज़िंदगी में होता रहता है, कभी कुछ ये हो गया, तो वैसे महाविद्या शक्ति जो उस समय पे आपको गाइड करके लेके सेफली आपको क्रॉस करवा सकती है, वो ही है तारा।
हम्म, यानी कि आपकी रक्षा भी करेगी, हम्म,
रक्षा भी करेगी, गाइड भी करेगी। लेकिन एक चीज़ है, महाविद्या है और उग्र देवी है। उग्र शब्द हम लोग यूज़ करते हैं, उग्र यानी थोड़ा सा जो फियर्स है, थोड़ा सा आ, गुस्सा नहीं, आ, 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 गुस्सा नहीं, आ, उग्र, हाँ एक तरह से बोल सकते हैं कि थोड़ा सा आ, आ, गुस्से का स्वरूप है, लेकिन ये हम लोग को लगता है कि उनका गुस्सा है, उनको गुस्सा नहीं है।
गुस्सा, हम्म,
देवता को ना गुस्सा है ना ये है, वो हमारे दृष्टिकोण से लगता है कि अच्छा ये ज़रा माइल्ड है, ये स्ट्रॉन्ग है ज़्यादा, ऐसा नहीं। उनका तो उनका स्वरूप है, स्वभाव है जैसा है।
भगवान भगवान होते हैं।
हाँ एकदम
मेरे ख्याल से फियर्स का hindi ट्रांसलेशन भयंकर होता है, पर भयंकर मतलब डरावना नहीं, फर्क होता है इन दोनों चीज़ों में।
भयंकर रूप। हाँ फ़र्क होता है एकदम एकदम।
भूत डरावने होते हैं, आ, माता भयंकर हो सकती है।
हम्म हम्म। एकदम। और ऐसे कि एकदम एक अ, साधारण सा एग्जाम्पल अगर लिया जाए, जैसे कि अ, कोई स्कूल में टीचर होता है, बहुत तरह का टीचर होता है, कोई अ, एक आध टीचर होता है थोड़ा स्ट्रिक्ट जो होते हैं, तो वैसे ही है माँ तारा।
हम्म।
वो एक बार माँ तारा का कृपा आ जाता है किसी के ऊपर तो अ, जो है उसका आगे कैसे प्रोग्रेस होगा लाइफ में, आध्यात्मिक जीवन में एटसेट्रा, वो पूरा माँ तारा ही करेगी सब कुछ। लेकिन जो है वो थोड़ा सा she is strict थोड़ा।
हम्म अम, मैंने मेडिटेशन से एक चीज़ सीखी है कि अगर आपको किसी भी देवता से ज़्यादा कनेक्ट करना है, उनके रूप के बारे में ज़्यादा जानना चाहिए आपको। जैसे कि अगर आप कृष्ण भगवान की पूजा कर रहे हो, वो एक फ्रेंड की तरह भी है, गाइड की तरह भी है। माता बिल्कुल आपके माँ की तरह है।
एकदम
जितना आप उनको अपनी माँ जैसा मानेंगे, उतने उतनी ज़्यादा उतना ज़्यादा आशीर्वाद उनका आपको मिलेगा। पर आपको ये भी जानना चाहिए कि माँ आपको डांट भी सकती है।
सही बात एकदम।
हम्म।
हाँ, ये वैसे यही मैं बताता हूँ लोगों को कि आ, माता तो है, लेकिन ऐसे मत सोचो कि जैसे हम लोग ह्यूमन माने हमारे जो माता पिता या कोई है, आ, इनके साथ कंपैरिजन नहीं करो पूरा। इस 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 एंगल से मैं बता रहा हूँ कि अच्छा आपने कुछ गलती कर दिया, आपने अपने मम्मी ने आपको डांट दिया, आप जाके थोड़ा रो लिए कि अच्छा गलती हो गया, ये हो गया, तो उन्होंने माफ़ कर दिया।
हम्म।
लेकिन आ, आ, महाविद्या वैसे नहीं, वो सिखाएगी। अच्छा मा हाँ दंड भी मिलेगा, लेकिन दंड में भी आपका ही भला होगा।
मतलब दंड दंड मिलेगा आपको। हम्म।
कभी हो ही नहीं सकता कि आपका भला नहीं होगा। लेकिन वो है कि जैसे जैसे कि आपका मान लीजिए कि कोई एक्सीडेंट हुआ, कुछ इंजरी हो गया, तो डॉक्टर के पास आप जाते हैं, डॉक्टर ने बोला कि अच्छा इसका ऑपरेशन करना होगा, तो उस समय के लिए तो थोड़ा चोट आपका दर्द होगा, थोड़ा ऑपरेशन होगा या इंजेक्शन होगा, जो भी होगा, लेकिन आखिर में फाइनली आपका तो फ़ायदा ही होगा। चीज़ सेम चीज़, एक ही चीज़ है, जब महाविद्या किसी के ऊपर कृपा करती है तो वैसे ही है, जो उग्र, जो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट, भयंकर, मान लीजिए, भयंकर नेगेटिव सेंस में नहीं बोल रहा हूँ मैं, भयंकर रस है उनमें थोड़ा सा, ऐसे नवरस जैसे बोलते हैं ना उसमें, आ, ये एक बात है।
हम्म। हम्म।
दूसरी और एक चीज़ है माँ तारा का, आ, महाविद्या है, तो महाविद्या का जैसे कि
महाविद्या मतलब क्या?
महाविद्या मतलब कि सब जितना देवी के माँ के जितना स्वरूप है उसमें से सबसे पावरफुल, सबसे ऊपर, सबसे एडवांस, मतलब सबसे शक्तिशाली, सबसे शक्तिशाली।
हम्म। सबसे शक्तिशाली।
मान लीजिए कि सबसे ऊपर जो है एक है, उनको आदि शक्ति कहते हैं, ठीक है। आदि शक्ति का स्वरूप वर्णन करना बहुत मुश्किल है, माने हम लोग सोच भी नहीं सकते उनके शाक्त फिलॉसफी में, दर्शन में हम लोग जब देखते हैं तो उन्हीं से सबका उत्पत्ति हुआ है। देवी देवता असुर सब कुछ, मनुष्य, जगत, सृष्टि, ब्रह्मांड जो भी है उन्हीं से आया है। उनके बाहर भी, ब्रह्मांड के बाहर भी उनका अस्तित्व है जो हम लोग कल्पना में भी ना ला, ला नहीं सकते हैं
आदि शक्ति मतलब दुर्गा माँ,
ना। आदि शक्ति है सबसे ऊपर
जैसे इंग्लिश में हम डिवाइन फेमिनिन कहते हैं।
कह सकते हो। लेकिन ये है कि जो तुरीयावस्था में है, तुरीयातीत है, जो मतलब आपकी इमेजिनेशन से भी ऊपर है, जिनसे सब कुछ का उत्पत्ति है, तो वही आदि शक्ति का आप अगर एक एग्जाम्पल के स्वरूप में मैं अगर बताता हूँ कि आदि शक्ति मान लीजिए कि जैसे एक एक रूम है और आपको वहाँ पे you have to, आपको वहाँ पे अंदर आना है तो दस दरवाजे हैं वहाँ के, ठीक है।
हम्म
तो एक एक महाविद्या वो है। अच्छा, आप इस साइड से भी आ सकते हो, ये माँ काली का दरवाज़ा है, ये माँ तारा का है, ये माँ त्रिपुर सुंदरी है, ये भैरवी है, ये छिन्नमस्ता है, ये धूमावती, ऐसे करके दस दरवाजे हैं, दस महाविद्याएं हैं, ठीक है।
हम्म
तो वो आदि शक्ति में संपूर्णता है, सब कुछ है। उनके कुछ विशेष तत्व या प्रॉपर्टी या एक तरह से मान लीजिए कि पर्सनालिटी जो है, ये दस अलग अलग उनके पर्सनालिटी से दस महाविद्याएं बनती है और वो भी बहुत ऊपर है, बहुत ही ऊपर।
हम्म
बड़ा साधारण हम लोग जैसे भगवती का पूजा करते हैं, माँ दुर्गा का इत्यादि, माँ दुर्गा तो है ही, इन ऐसा भी कुछ कुछ तंत्र में माँ दुर्गा को भी महाविद्या के क्रम में लाया जाता है, ऐसे बोलते हैं उनको।
हम्म
तो अब महाविद्या का और एक चीज़ है, महाविद्या अ, अ, सटीक पद्धति से अगर पूजा करना है तो उसमें तंत्र दीक्षा चाहिए। अच्छा,
मतलब अगर महाविद्या अ, से आशीर्वाद चाहिए आपको आपको
नहीं, आशीर्वाद थोड़ा बहुत ऐसे भी मिल सकता है, भक्ति से भी होगा।
ओके।
अच्छा, जैसे कि अब मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं बंगाल से हूँ, तो उस बंगाल हम लोग के वहाँ पे माँ काली माँ तारा का बहुत मान्यता है। तो ऐसे माँ काली का मंदिर है, मैं कभी चला गया, थोड़ा सा हाथ जोड़ के प्रणाम कर लिया, एक माला दे दिया, कुछ ये कर लिया, थोड़ा आशीर्वाद तो आएगा मुझे। मैं तंत्र साधना जानता हूँ ना जानता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एक एक श्रद्धा एक भक्ति से आएगा। लेकिन एक है कि आपको उस स्तर पर पहुँचना है ताकि जिसको hindi, जिसको हम लोग बोलते हैं, शास्त्र में बोलते हैं कि जिसमें देवता का सिद्धि मिल गया। सिद्धि अर्थात है कि वो देवता, जैसे आप मेरे साथ सामने बैठ के बात कर रहे हैं, वैसे उस देवता का कृपा ऐसे हो गया कि वो आपके स्वयं आपके साथ है, उनका आशीर्वाद रहेगा, हर पल में रहेगा, सब अवस्था में रहेगा, कहीं पे रहेगा।
हम्म हम्म
और ये एक कम्युनिकेशन होगा, दो तरफा कम्युनिकेशन। बाकी हम लोगों का कम्युनिकेशन एक तरफा होता है, सब मंदिर में जाके प्रणाम कर रहे हैं।
मतलब आप भगवान से बात करते हो, यहाँ भगवान भी आपसे बात करते हैं।
एग्जैक्टली, सही बात
पर ओके, जिन लोगों ने शायद हमारा इंग्लिश podcast देखा नहीं है, शायद उन्हें इनमें इनमें से कुछ कुछ चीज़ें नहीं समझ आ रही है।
जी।
मैं आपको कुछ बेसिक सवाल पूछूंगा ताकि इन लोगों को थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट मिल जाए।
जी। हम्म।
पहला सवाल अनरिलेटेड है, पर बांग्ला में ये फियर्स शब्द को क्या कहते हैं?
जी। <laughs> एक तो हम लोग बोलते हैं भयंकर, भयंकर इस वो भयंकर का जो बंगाली है। और तो हम लोग जो देखते हैं वो फियर्स ऐसे नहीं सोचते, माँ माँ है, ठीक है।
हम्म।
हाँ, थोड़ा सा थोड़ा सा कभी कभी ऐसे कॉलोकियली अगर बात करते हैं ना, कोई बोलते अच्छा माँ एक तो रागी, रागी में थोड़ा गुस्सा है उनमें थोड़ा सा, हाँ, तो थोड़ा सा अपने आप को संभाल के वैसे भक्ति तो रहना चाहिए, पर हाँ थोड़ा सा अनुशासन डिसिप्लिन थोड़ा होना चाहिए, हाँ, कुछ भी ऐसे मत कर दो उनके। इन महाविद्या क्रम के जो देवियाँ हैं इनकी पूजा ईस्टर्न india में बहुत प्रचलित, बहुत दिन से हो रहा है।
ये मैं आपसे एक्चुअली पूछना चाहता था कि बंगाल में माता की पूजा इतनी क्यों होती है?
हम्म
दूसरा सवाल है। तीसरा सवाल, आ, बहुत लोग जो बंगाल के बाहर रहते हैं मानते हैं कि बंगाल में तांत्रिसिज्म ज़्यादा होता है, तो उसके बारे में बात करने से पहले प्लीज़ ये भी बता दीजिए कि तांत्रिसिज्म, तांत्रिक होना मतलब क्या?
जी। हाँ, तो तांत्रिक मतलब एक तांत्रिक जो शब्द है इसका एक नेगेटिव एक इमेज बन गया है आजकल। हाँ, साधारण इसमें कि अच्छा तांत्रिक है, कुछ ये कर रहा है, कुछ वो कर रहा है, वैसा नहीं।
हम्म।
तंत्र एक शास्त्र है, जैसे वेद एक शास्त्र है, पुराण एक शास्त्र है, तंत्र एक शास्त्र है जो बहुत पुराना शास्त्र है, और वो शंकर भगवान ने ही तंत्र शास्त्र को दिया है कलयुग में, ताकि देवताओं का उपासना किया जा सकता है तंत्र शास्त्र।
जैसे अमर चित्र कथा में कहते हैं कि मेडिटेशन की देवता के ऊपर और देवता वहां प्रकट हुए, पर कलयुग में ऐसा नहीं होता। अगर आपको चाहिए कि देवता प्रकट हुए आपके सामने तो अलग-अलग तांत्रिक माध्यम होते हैं और तांत्रिक पूजाएं होती है जिनकी वजह से देवता जल्द से प्रकट हो सकते हैं आपके सामने।
जी सही बात, सही बात।
ओके।
यही है, यही है रूट, एकदम जड़ यही है। कोई भी तंत्र के शास्त्र कोई पढ़ता है तो वहाँ पे मतलब यही दिया रहता है। जैसे कि आप एक महानिर्वाण तंत्र है, बहुत काफ़ी फेमस है, तो उसमें भी वही क्रम और वही लॉजिक यही दिया गया है कि जो वैदिक पद्धति है, वैदिक पद्धति सत्ययुग में बहुत प्रभावशाली था। एक तो उस समय पे करप्शन नहीं था कि हर व्यक्ति में एक शुद्धता था और वो सब बाकी सारे वो आधार, आधार यानी जिसके आपका कैपेसिटी, हाँ कैपेसिटी वो था कि आप कर सकते थे उसमें। तो वही बोल रहा है कि वो जो पद्धति है वो इस ज़माने में उसमें फल देने में समय ज़्यादा लग जाएगा, बहुत टाइम लग जाएगा। तो इस हिसाब से क्योंकि इस कलयुग में लोगों का क्षमता भी कम है, चाहे मॉरल कैपेसिटी हो या आध्यात्मिक कैपेसिटी हो या इवन आपका फिजिकल कैपेसिटी भी कम है। हाँ, जो कभी-कभी ऐसे स्कॉलर लोग, जो ज्ञानी लोग हो, वो बोलते हैं कि महाभारत के समय पे आपका फिजिकल फीचर्स ये सब वगैरह, कोई अर्जुन हो या कर्ण हो या जो भी हो, उनका स्ट्रेंथ वगैरह नेचुरल स्ट्रेंथ ही बहुत ज़्यादा था आज के ज़माने के कंपैरिजन में।
हम्म।
उस तो इस अवस्था में जहाँ पे सब कुछ का डिग्रेडेशन हो गया है थोड़ा सा, उस अवस्था में तब शंकर भगवान आओ, उनके अनुग्रह से, ब्लेसिंग है ये, तो ब्लेसिंग से वो सोचते हैं कि इस ज़माने के लोग फिर कैसे साधना करेगा, देवता का सान्निध्य कैसे पाएगा।
हम्म। हम्म।
यही है इंपॉर्टेंट चीज़ कि सान्निध्य पाना है आपको देवता का। तो फिर उन्होंने कृपा करके ये तंत्र शास्त्र को पूरा जगत में दिया। और उनके और शंकर भगवान का आ, आ, हम लोग बोलते हैं कि पंचवक्त्र महादेव, पांच उनके सिर है, फाइव फेसेस।
हाँ जी।
तो एक एक तत्पुरुष, सद्यजात, अघोर इत्यादि पांच है। और ये पांचों में से एक एक तंत्र के धारा स्रोत निकलते रहते हैं, मंत्र निकलते रहते हैं। देवताओं का पूजा कैसे होगा सबके ऊपर, चाहे विष्णु भगवान हो, चाहे दस महाविद्या हो, चाहे कोई और हो, चाहे भैरव बाबा हो, चाहे गणपति हो, किसी का भी। और ये पांच इधर और एक है कि ऊर्ध्वमुख, ऊपर में भी एक उनके मुंह है जो दिखता नहीं है, ऐसा मानते। उनके भी कुछ तंत्र में तो ये भी है, उनके भी ऊपर है। ए, जो भी हो, मतलब ये शंकर भगवान का वाणी से ये निकलता है, इसीलिए इसमें ये शक्ति है कि ये सिद्ध हो जाता है, काम होता है।
हम्म।
मैं अगर बोलता हूँ कि अच्छा मैं कुछ लिख दिया ये तंत्र शास्त्र, तो तंत्र शास्त्र नहीं होगा, क्योंकि वो पद्धति से आप पूजा करके देखिए कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये उनके मुंह से आता है, उनके कृपा से आता है, इसीलिए ये चीज़ एकदम सिद्ध है।
हम्म, ये उसके गुरु है, तंत्र के गुरु है,
एक एक तरह से मान लीजिए कि शंकर भगवान तंत्र के सोर्स है, पूरा महागुरु, एकदम महागुरु है
महागुरु। हम्म। आपने एक शब्द का इस्तेमाल किया, अघोरा, अघोरी।
जी। अघोरा, अघोरी।
अघोरी लोग भी तांत्रिक होते हैं?
आ, एक एक तरह से एकदम सिंपल डेफिनेशन अगर ऐसे माना जाए तो तंत्र शास्त्र को एक एक्सट्रीम में आप लेके जाते हैं तो फिर वो औघर हो जाता है।
मतलब तंत्र के भी लेवल्स होते हैं।
लेवल्स तो है तंत्र के एकदम एक्सट्रीम में। और तंत्र के तंत्र जो है शास्त्र बहुत वाइड वास्ट है, बहुत तरह का तंत्र है। आप घर में बैठ के तंत्र साधना कर सकते हैं, कोई बाधा नहीं है।
एक मिनट, ऑडियंस को ज़्यादा अच्छे से समझाने के लिए मैं एक एग्जाम्पल यूज़ करूंगा, आप बताइए कि अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ या सही बोल रहा हूँ।
जी जी जी, यस,
बेसिकली मान लो आपका स्पिरिचुअल रोड एक रोड की तरह है, ठीक है? जितना दूर आप जाए उस रोड पे उतना ज़्यादा स्पिरिचुअल प्रोग्रेस आपको मिलेगा, उतना ही उतने ही ज़्यादा ब्लेसिंग्स मिलेंगे, उतनी ज़्यादा सिद्धियाँ मिलेंगी, उतना ही ज़्यादा भगवान के पास पहुँचोगे।
सही बात, हम्म,
और ये आप एक ज़िंदगी में नहीं कर सकते, अलग अलग जन्म लेने पड़ते हैं।
सही बात एकदम,
और एक जन्म के बाद दूसरे जन्म में आपको बेसिकली अगर आपने तंत्र का फ़ायदा उठाया तो आपकी ये जर्नी, आपका आ, आपकी गाड़ी बेसिकली तेज़ चलेगी उस रोड पर।
हम्म हम्म,
तो जब आप एक तांत्रिक गाड़ी चुनते हो खुद के लिए, खुद के स्पिरिचुअल जर्नी के लिए, तो मान लो आ, आप थोड़े से जल्दी से उस रोड पर जा रहे हो जहाँ की जो लोग सिर्फ वैदिक फिलोसफी को फॉलो करते हैं वो उसी रोड पर चल के जा रहे हैं, आप गाड़ी में जा रहे हो।
सही बात एकदम, एक तरह से वही है।
तो और जितना ज़्यादा जितना ज़्यादा आप आगे जाए वहाँ तांत्रिक रूल्स बदलते रहते हैं, यानी कि अगर आप एक किलोमीटर दूर गए तो नियम बदलते हैं, दो किलोमीटर के बाद नियम बदलते हैं। और अभी आप ये कह रहे हो कि अगर आपने अघोरी लोगों का माध्यम चुना खुद के लिए तो फिर आप वो गाड़ी एकदम तेजी से चला सकते हो और भी ज्यादा तेजी से चला सकते
हाँ, वो है कि इसमें इसमें एकदम सही एग्जाम्पल है, करेक्ट एग्जाम्पल मेरे हिसाब से। और यही है जैसे कि आप जो एग्जाम्पल आपने, it's a beautiful example. इसमें आ, वही है, आप अगर रोड पे पैदल चला, चलना चालू करते हो तो उसमें नियम बहुत आराम से आप चाहिए, आपके आपके पेस पे आप चलिए, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें रिस्क भी कम है। लेकिन गाड़ी चलाने के लिए पहले तो आपको गाड़ी चलाना सीखना पड़ेगा, एक लाइसेंस का ज़रूरत होगा।
हो। हम्म
वही चीज़ है दीक्षा तंत्र में, बिना दीक्षा के आप तंत्र शास्त्र, तंत्र अध्ययन या तंत्र उपासना नहीं कर सकते।
हम्म हम्म आपको एक इंस्ट्रक्टर की जरूरत होगी।
सही बात, एकदम इंस्ट्रक्टर चाहिए होगा। और उसके बाद भी आप पहले पहले गाड़ी पे चलाओगे रोड पे तो एक आध केयरफुल चलाना पड़ेगा। हाँ, तो वही सब एकदम सही एग्जाम्पल आपका।
हम्म
और इस पूरा रास्ता और पद्धति में तो तंत्र शास्त्र का एक, एक मान लीजिए कि एक एक्सट्रीम, जैसे कि आपका गाड़ी चला रहा है सब लोग, उसमें एक आध जन है फार्मूला वन चला रहा है, ठीक है, लेकिन फार्मूला वन में बहुत सारे नियम है, मैंने लाखों करोड़ों लोग जो गाड़ी चला रहे हैं उसमें कौन कितने जन का कैपेसिटी है कि फार्मूला वन चला पाएगा, वो गाड़ी हैंडल ही नहीं कर पाएगा उस स्पीड में ना।
हम्म
तो वो एक आध लाखों करोड़ों में हो सकता है कि किसी व्यक्ति में वो क्षमता है, उस पूर्व जन्म से कुछ लेके आया है, कुछ देवता का कृपा है, जो वो अघोर के रास्ते में जाके भी प्रोग्रेस कर सकता है। क्योंकि उसमें जितना स्पीड में है, मान लीजिए गाड़ी आपका जितना तेज जाएगा उतना एक्सीडेंट होने का चांस भी है। अब पैदल चलिए तो कोई एक्सीडेंट नहीं है, आराम से आप चलिएगा एकदम स्ट्रीट लाइट देखते देखते, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कुछ नहीं होने वाला है, साइड वॉक से आप चलिएगा। लेकिन गाड़ी जितना तेज जाएगा उतना नियम बदलेगा, उतना कॉशन भी चाहिए होगा, उतना अपना केयरफुल रहना है, नियम उतना ज़्यादा होगा, डिसिप्लिन उतना चाहिए होगा चलाने का।
आम, अघोर के बारे में आप कुछ बेसिक्स बता सकते हो? मतलब ये तंत्र से अलग कैसे है?
आ, तंत्र से अलग इस इस तरह से है कि आ, तंत्र में पहले पहले ये जानना ज़रूरी है कि तंत्र में तंत्र के अंदर जो है बहुत सारे आ, बहुत सारे पद्धति है। अच्छा, ऐसे हम लोग का जनरल एक आइडिया रहता है कि तंत्र मतलब कुछ आ, ये वो कर दिया, मतलब कुछ मांस या मदिरा ये सब का प्रयोग कर दिया, ये एक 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 आचार है, एक पद्धति है। अच्छा, ये भी इफेक्टिव है, लेकिन सिर्फ ये ही नहीं है। अब बिना इस सब के भी तंत्र साधना कर सकते हो। बहुत बड़े तांत्रिक उपासक अभी भी है इस देश में जो लोग एकदम बिना उसके भी पूजा करते हैं। ये नहीं कि ये बेटर या ये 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 बेहतर, ये ये कम है, ऐसा नहीं है। ये भी एक पद्धति है तंत्र के अंदर। और बिना ये सब एकदम शुद्ध शाकाहारी जो जो वैदिक क्रम में जो जैसे आप भोग निवेदन करते हो देवता का इत्यादि, वो सब भी कर सकते हो उसमें भी, लेकिन बस मंत्र एक रहता है। मंत्र जो देवता का है, तंत्र का आधार है मंत्र, कौन सा मंत्र से क्या हो रहा है देवता का पूजा।
हम्म।
अच्छा, इसमें एक चीज़ होता है तंत्र में, एक एक्सट्रीम में, जैसे कि आ, मैं पहले podcast में बता रहा था कि एक चीज़ होता है पंचमकर का इस्तेमाल होता है पूजा में, तंत्र कुछ कुछ तांत्रिक पूजा में हो, होता है, और उसके लिए भी दीक्षा चाहिए, ऐसे कोई रैंडम नहीं कर सकता उस चीज़ को। तो पंचमकर यानी जहाँ पे मद्य, मांस, मत्स्य, मैथुन इत्यादि का भोग दिया जाता है।
मतलब मांस, मच्छी, अल्कोहल, दारू, सेक्स और
यस, हाँ, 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 और मुद्रा एक चीज़ है, मुद्रा कभी जैसे इंग्लिश में पार्च्ड ग्रेन वगैरह ये सब चीज़ इस्तेमाल होता है।
ओके, गेहूं का एक रूप।
हाँ, कुछ कुछ स्पेसिफिक रहता है, संप्रदाय के हिसाब से वो इस्तेमाल होता है। और ये भी ऐसे ऐसे डायरेक्टली आप दे नहीं सकते उसको, मतलब मंत्र से शुद्धिकरण करना पड़ता है बाकायदा। आप जैसे कि आप जाके कुछ एक अल्कोहल का बॉटल खरीद के ला दी और वो ऑफर कर दिए, नहीं होगा।
हम्म।
उसको बैठ के पूरा शुद्धिकरण करना पड़ेगा, देवता को बुलाना पड़ेगा। एक अल्कोहल के ऊपर तीन तरह का श्राप रहता है, उस श्राप को पहले निगेट करना पड़ेगा, उसके बाद उसको शुद्धिकरण करना पड़ेगा, उसके बाद it becomes वो चीज़ जो होता है वो देवता को अर्पण करने का योग्यता उसमें आता है।
हम्म।
उस चीज़ को फिर मंत्र के साथ देना पड़ेगा।
सर, आपके आगे बढ़ने से पहले मैं एक बेसिक चीज़ फिर से कहना चाहूँगा, एंड अगेन करेक्ट मी, क्योंकि मुझे शायद इसमें मदद चाहिए रहेगी, I am sure.
जी, श्योर श्योर। हम्म हम्म हम्म
पहले वाले इंग्लिश podcast में हमने तांत्रिक लेवल्स के बेसिक्स के बारे में बताया कि अगर आप उस पाथ को चुनते हो, उस रोड को चुनते हो, तो वहाँ मान लो अलग अलग स्टेशन होते हैं, जैसे रेलवे स्टेशन होते हैं, और जब आप दो स्टेशन के बीच होते हो तांत्रिक पाथवे में, आपको अलग अलग देवताओं की पूजा करनी पड़ती है।
हम्म जी जी हम्म सही बात। हम्म हम्म सही बात।
जैसे कि आ, मेरे ख्याल से पहले आपको विष्णु भगवान की प्रार्थना करनी पड़ती है।
हाँ, तो ऐसे है कि वो नहीं, विष्णु भगवान नहीं, वो मतलब उसको बोलते हैं कि आ, वैष्णव आचार। अच्छा, सिर्फ विष्णु भगवान नहीं, वो आचार अर्थात कि किस पद्धति से आपका पूजा हो रहा है वो इम्पोर्टेंट है।
ओके।
मैं पूजा कर रहा हूँ जाके बैठ के थोड़ा सा सुबह एक समय पे नहा धो के शुद्ध होके जैसे नॉर्मल आचार में पूजा कर रहा हूँ। कोई है कि वो रात को बारह बजे पूजा करने बैठ रहा है, उसका बैठने से पहले उसको आ, आ, साधारण पूजा में क्या होता है कि पहले आचमन करना पड़ता है। आचमन यानी तीन बार पानी लेके विष्णु भगवान के नाम से आपको पानी ग्रहण करना पड़ेगा, इससे आपका शुद्ध हो जाएगा, प्यूरिफिकेशन एक, उसके बाद आप पूजा करने का योग्यता आप में आता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो वही चीज़ जो है, ये आचमन का जो मंत्र है, आप कौन सा आसन में बैठ रहे हैं, आसन के नीचे एक यंत्र बनाना पड़ेगा, ये सब पद्धति थोड़ा बदलता रहेगा, नियम बदलता रहेगा, देवता एक ही हो सकता है।
नियम होते हैं, अलग नियम होते हैं। हम्म हम्म। मतलब जब आप वैष्णव आचार फॉलो कर रहे हो, आप तभी शिव जी की पूजा भी कर सकते हो, पर नियम वैष्णव होते हैं।
हाँ, एकदम एकदम नियम वैसा, हाँ।
ओके।
और इस क्रम में जब दक्षिणाचार कहते हैं हम लोग, दक्षिणाचार यानी जिसको इंग्लिश में राइट हैंड पाथ, ऐसे एक एक लूज ट्रांसलेशन अगर किया जाता है इंग्लिश में, दक्षिण मीन्स राइट, दक्षिणाचार। तो दक्षिणाचार है कि जहाँ पे जहाँ पे मतलब आपका तंत्र साधना चालू हो रहा है।
जो वेदों में लिखा गया है,
वेदों में नहीं, वेदों के तरह पद्धति है, अर्थात इसमें सब अपने क्रम से होगा।
ओके।
देवी पूजा जो होगा, शक्ति पूजा के क्रम में विशेषता ये इसका इंपॉर्टेंस यहाँ पे आता है कि दक्षिणाचार का पूजा जो है, उन सिर्फ यही अंतर है।
ओके।
दक्षिणाचार में मीट या फिश या अल्कोहल या सेक्स, ये सब चीज़ का इस्तेमाल नहीं होगा
दक्षिणाचार यानी कि मोस्टली जो पूजा पाठ हम सभी को पता है।
ना, नहीं।
नहीं। <laughs> फिर क्या सर?
फिर डिफरेंस ये है, देखिए आप दक्षिणाचार पूजा में अगर माँ तारा का पूजा करते हो, ठीक है, अच्छा आप बैठेंगे आसन में, उसके पहले वही मैं जब बता रहा था आपको, आपके आसन के नीचे, नीचे एक यंत्र बनाना पड़ेगा, आपके सामने एक पानी रहेगा, एक पानी उसको हम लोग कहते हैं अर्घ, अर्घ एक चीज़ जो देवता को दिया जाता है, उसके नीचे एक यंत्र बनाना पड़ेगा, एक विशेष अर्घ रहेगा, उसके बाद मंत्र रहेगा, क्रम रहेगा। ऐसे मान्यता है कि महाविद्याओं का जो मंत्र है, एक्चुअल मंत्र जो है उनके, जैसे आप जो मंत्र अभी बताएं उस समय पे, वो है नाम मंत्र। अच्छा, नाम मंत्र अब किसी का भी आपके हिसाब से आप कर सकते हो, इसमें कोई
जैसे तारा दिव्याय नमः,
माँ तारा का नाम मंत्र है
ओके, तो यहाँ आप किसी भी भगवान का नाम डाल, हनुमान दिव्याय नमः,
एकदम, हनुमते नमः, हाँ, शंकराय नमः, शिवाय नमः, जो इतना पंचाक्षरी, शिवा पंचाक्षरी।
ओके, हाँ जी।
तो ऐसे बेसिक मान्यता यह है कि कोई भी देवता का अब जो नाम मंत्र है उसका अधिकार सबको है। अच्छा, कोई भी कर सकता है, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। बस इतना सिर्फ ध्यान रखना है कि वो देवता का जो बेसिक टेंडेंसी, यानी उस उनका जो पर्सनालिटी है, उनका जो नेचर है, उसके साथ आपका सामंजस्य हो रहा है कि नहीं। यानी आप खूब बहुत ही ज़्यादा कोई, आपका बात नहीं, मतलब कोई भी अगर है कुछ सॉफ्ट नेचर का कोई इंसान है और उसको आप बोलते हो कि अच्छा माँ काली का नाम आप एक घंटा जप करो, तो वो तो डर जाएगा थोड़ा सा, कभी ना कभी वो थोड़ा, क्योंकि उनका उग्रता है, एक, एक फियर्सनेस है माँ काली देवता में। तो उन ऐसा मैं देखा भी हुआ ऐसा, एक, एक, एक जन को मैं जानता था, उनको किसी ने माँ काली का मंत्र दिया था, वो एक आध जब तो करते थे, दो तीन दिन बाद थोड़ा डर लगने लग गया, पैदा होता अपने आप से।
हम्म।
ये ना माँ काली आपको डरा नहीं रहा है, आपका मन ही आपको डरा रहा है, पहले चीज़ है।
मत, मतलब अगर माँ काली का जाप करना है आपको अक्षय कुमार इन खिलाड़ियों का खिलाड़ी होने की जरूरत है।
<laughs> मैं देखा नहीं हूँ, पर शायद हो सकता है कि वो <laughs> तो, तो वैसे ही बेसिक एक अंडरस्टैंडिंग, कॉमन सेंस अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि आपका अगर कोई भी देवता का स्वरूप से आपको डर लग रहा है तो फिर उनका पूजा आप ना कीजिए।
<laughs> ओके, वहाँ वो माता का गाना है, मैं, मैं ना गाना भूल गया, पर एनीवे बताइए। हाँ जी।
हाँ, तो जो जिससे आपका लगाव है, जिसको आप मानते हो, या कोई भी एक, एक अट्रैक्शन आपको फील होता है कोई भी देवता का स्वरूप से, जो भी देवता शंकर भगवान हो या कोई भी हो, भैरव बाबा हो, जो भी हो, तो उन, उनका थोड़ा नाम मंत्र आप कर सकते हो।
जी।
लेकिन तंत्र में नाम मंत्र से नहीं होगा, आ जाएगा बीज मंत्र। बीज मंत्र का जप करने के लिए, बीज मंत्र का पूरा मंत्र है माता रा का जो है, पंचाक्षरी मंत्र है, उससे भी बड़ा सा मंत्र है, बीज एक बीज का क्रम है।
बीज मतलब जैसे पौधों का बीज होता है, वो छोटा होता है मंत्र, एकदम एक शब्द का मंत्र होता है। अगर आपने उसका जप किया तो आपके दिमाग के अंदर, आपकी आत्मा के अंदर एक पेड़ उगने लगेगा उस बीज की वजह से।
एकदम, एकदम, एकदम। और उस देवता का ही शक्ति का एक अ, मान लीजिए कि उसका एक मतलब जागरण हो जाएगा आपके पूरा शरीर में, मन में और आपके एनवायरनमेंट में एनवायरनमेंट में, आसपास में।
और अगर आपको खुद के लिए एक बीज मंत्र चाहिए, उसके लिए एक गुरु की जरूरत होती है। सिर्फ एक गुरु उस मंत्र को आशीर्वाद दे सकता है।
यही नियम है। दे भी देगा और उसमें शक्ति भी थोड़ा डाल देगा। जैसे कि गुरु का काम ये होता है, आपने गाड़ी चलाना चालू किया तो अ, अ, पेट्रोल पंप आने से पहले भी थोड़ा पेट्रोल तो चाहिए वहाँ तक जाने के लिए ना।
हम्म।
तो गुरु जो है अपना कुछ पावर, अपना कुछ शक्ति, कुछ ब्लेसिंग आपको दे दिया, ठीक है, ताकि आप थोड़ा सा तो आप आगे जाएंगे, फिर बाकी आपका रास्ता जो है वैसे।
सर, जो हम उस रोड के बारे में बात कर रहे थे और रेलवे स्टेशन के बारे में बात करते कर, कर रहे थे, वो शॉर्ट में आप समझा सकते हो? जैसे आपने इंग्लिश में समझाया कि इस लेवल पे ये होता है, इस लेवल पे वो होता है।
हाँ, तो वो दक्षिणाचार का हो गया। दक्षिणाचार में बाकी सब तांत्रिक पद्धति, मंत्र वगैरह, नियम सब कुछ है। बस यही है कि उसमें अ, जो भोग निवेदन किया जाता है देवता को, वो शाकाहारी होगा और अ, बाकी सब वही नियम है। मतलब कोई ना मीट, अल्कोहल, ये सब चीज़ नहीं आएगा इसमें।
हम्म।
उसके बाद आता है वामाचार। वामाचार का दीक्षा होता है। वामाचार में आप ये पंचमकर यूज़ किया जाता है जो देवता को अर्पण किया जाता है। सब देवता नहीं, ये शंकर भगवान को आप नहीं दे सकते, आप कृष्ण को नहीं दे सकते, ये महाविद्या को दिया जाता है शस- तंत्र के हिसाब से। तो महाविद्या पूजा में अ, तो जो लोग वामाचार पद्धति से पूजा करते हैं, जैसे अ, कामाख्या देवी मंदिर में या माँ तारा का जो सबसे प्रसिद्ध मंदिर है तारापीठ में बंगाल में, वहाँ पे भोग में माँ को ये दिया जाता है, अ, फिश दिया जाता है, अ, मीट दिया जाता है। और अच्छा उसमें भी स्पेसिफिकेशंस रहता है, माने जैसे कि आप चिकन नहीं दे सकते, मटन ही देना पड़ेगा। और उसमें मंत्र जप करके बहुत कुछ है पद्धति, मतलब it is, ये रैंडम चीज़ नहीं है। हाँ, तो आपको जो जिसको पता नहीं है उसको लगेगा कि अच्छा ये क्या कर रहा है ये वो, नहीं, पूरा एकदम पूजा पद्धति पूरा क्रम करके फिर दिया जाता है। हाँ, ऐसा।
हम्म।
अ, और इसके बाद जो है यहीं से एक्चुअली एक तरह से मान लीजिए कि तंत्र के एकदम आप जो पूरा हार्ट ऑफ तंत्र, यानी एकदम अंदर में पहुंच गए वामाचार पद्धति से जब पूजा कर रहे हैं। और सही इंसान अगर पूजा कर रहा है, सही मतलब जिसमें वो क्षमता है, जिसका प्रिपरेशन सही है, प्रिपरेशन अर्थात ये जन्मों का प्रिपरेशन लगता है, एक दिन का बात नहीं है। उसमें वो अगर वामाचार पद्धति से महाविद्या का पूजा करते हैं तो बहुत बहुत तीव्र गति से प्रोग्रेस होता है।
हम्म।
और ये इसका प्रमाण ये है कि अ, जैसे जहाँ पे ये चलता है, जैसे अ, ईस्टर्न india में बंगाल हो गया, आपका बिहार के जो नॉर्दर्न पार्ट है जो है वो नेपाल हो गया, असम हो गया, उड़ीसा हो गया, ये सब जगह में ये प-, पद्धति से ही पूजा होता था। तो दे-, बहुत सारे संत महात्मा है जो यही तांत्रिक पद्धति से पूजा करके एकदम सिद्ध अवस्था में पहुंच गए, जो माता का एकदम कृपा मिला उनको।
मेरा सवाल यह है कि उसी ज्योग्राफिकल रीजन में क्यों हुआ ये सब?
हाँ, इसका एग्जैक्ट कारण तो मुझे पता नहीं, बस मेरे को ऐसा, मुझे ऐसा लगता है कि अ, अ, चार पांच अ, आदि शक्तिपीठ था इन भारत में, चार है, चार में से तीन का लोकेशन अभी पता ही नहीं है हम लोगों को।
हम्म। अच्छा।
हाँ, क्योंकि ये काल के क्रम में फिर बाकी कुछ एक पाकिस्तान में इत्यादि जाके वो वो चीज़ है ही नहीं। बस एक आदि शक्तिपीठों में से आदि शक्तिपीठ, यानी हम लोग ऐसे मानते हैं कि 52 शक्तिपीठ है, उसमें से चार है सबसे पुराना, उसमें से एक है कामाख्या पीठ। तो कामाख्या पीठ में इतना शक्ति था कि उस समय पे पूरा उस एरिया में वामाचार पद्धति का ही उत्पन्न वहीं से हुआ है एक तरह से मान लीजिए। और वो फिर पूरा स्प्रेड किया बंगाल में और नेपाल में भी। नेपाल में तो बहुत चलता है तांत्रिक पूजा एकदम, मतलब नेपाल जैसे कि एकदम वेरी पावरफुल एक जगह है तांत्रिक उपासना के पूजा के। हाँ, तो
और एक और एक और क्यूट सी चीज़ ये है कि इन सोसाइटीज़ में औरतों की बहुत इज्जत की जाती है।
हम्म। अ, ये तो हो इससे इससे लिंक्ड है कि नहीं मुझे पता नहीं, बट हो सकता है। और अम, अ, इस संदर्भ में एक चीज़ है कि एकदम स्पिरिचुअल पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो एक एक तरह का साधना ये भी होता है तंत्र में, जब आप एकदम गहराई में चले जाएंगे तो इसको कहते हैं भैरवी साधना। भैरवी साधना का पूरा डिटेल्स तो ऐसे बताया जा नहीं सकता, लेकिन भैरवी साधना ये होता है कि कुछ औरतें तंत्र मार्ग में औरत भी गुरु बन सकती है और बहुत ऊपर जा सकती है। लेकिन हाँ, उस स्पेसिफिक पूजा का क्रम है, ऐसा नहीं यहाँ पे सिस्टम ये नहीं है कि वो किसी को देख के कुछ नहीं करना है, यानी अर्थात वो ये कर रहा है तो मैं भी करूँगा ना, जो सूटेबल है जो गुरु बताएगा उसी आधार से जा सकते हैं और जाके इतना तक पहुँच सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है जो तांत्रिक मार्ग में स्त्री औरतें जो साधिका है, ऐसे ordinary they are not at all साधारण ये नहीं है, वो स्त्री नहीं है, वो लोग बहुत ऊपर जाते हैं और सिर्फ जाते नहीं है, वो दीक्षा देते हैं, वो सिखाते हैं। तो इस एक तरह का पूजा होता है जिसको एक तरह का ये होता है जिनको भैरवी कहते हैं। भैरवी का यह है कि वो जो पंचम मकर में पांच जो तत्व दिया जाता है उसमें पंचम शब्द इस्तेमाल होता है, पंचम यानी जिसको सेक्स कहते हैं, लेकिन सेक्स नॉर्मल सेक्स नहीं है ये चीज़। अच्छा, इसमें इट रिक्वायर्स एक प्रिपरेशन चाहिए होता है, ये एकदम साधारण चीज़ नहीं है, बहुत नियम होता है, बहुत नियम होता है और ये सब कोई नहीं कर पाएगा ऐसे, बस कुछ ये इंटेलिजेंस नहीं है, या इंग्लिश में जिसको हम लोग कहते हैं ना प्रोमिस्क्विटी, वो भी नहीं है ना, एकदम नहीं।
मतलब यहाँ भी नियम होते हैं, हम्म। मतलब मजे के लिए नहीं करते।
इतना सारा नियम है, उसका इतना प्रिपरेशन है, तो उस चीज़ में जो एकदम एक्सपर्टीज जिस स्त्री का रहता है, बहुत दिव्य शक्ति रहता है उसमें। वो तो मतलब ऐसे कि मान लीजिए बाकी सब उपासक वगैरह तो एकदम वैसे कोई स्त्री सामने आ जाए तो पैर पकड़ लेगा एकदम पूरा, जैसे स्वयं देवी ही है उस स्वरूप में, लेकिन वो साधारण नहीं होता एकदम ना, जिनको आता ये चीज़ ना बाहर कभी बताते हैं उन लोग।
हम्म। हम्म।
तो भैरवी साधना उस आ, उस क्षेत्र में, ईस्टर्न india में, नेपाल हो, बंगाल हो, कामाख्या हो, इस जगह के स्त्रियों में बहुत ज़्यादा प्रभाव था। और प्रभाव सिर्फ नहीं, मैंने एक तरह से एक्सपर्टीज़ भी था, बहुत ऊपर में पहुंचते थे वो लोग। तो उसका अगेन ये ये गलती लोग ये करते हैं कि इस चीज़ को पूरा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लेके आप एक लाइन बना के कुछ बना देने, एकदम इतना सारा आप, आप सोच नहीं सकते कितना कितना मंत्र अनुष्ठान करना पड़ेगा, लाखों लाखों मंत्र जप करना पड़ता है, उसमें निमित्त देखना पड़ता है कि मंत्र ठीक से हुआ है कि देवता प्रसन्न है कि नहीं। आखिर में ये सब का कारण क्या है, क्यों कर रहे हैं हम लोग, कि जो भगवती का रूप को हम लोग जिनको पूजा कर रहे हैं, माँ तारा हो, और माँ तारा तो इस पूरा वामाचार जो है, वामाचार का सबसे प्रधान रूप माँ तारा है एकदम। माँ तारा माने एक तरीके से माँ काली का भी फिर कुछ कुछ रूप है जो आप दक्षिणाचार में पूजा करके भी एकदम उनसे मतलब एक ब्लेसिंग्स आपको मिल सकता है घर पे। लेकिन माँ तारा का जो एकदम आदि रूप है, जिस रूप में हम लोग महाविद्या रूप में पूजा करते हैं, वो एकदम वामाचार का ही एकदम आदि देवी मान सकते हैं उनको, ठीक है उनका।
जी।
तो आ, यही वही आ, पूरा क्रम, ये भैरवी साधना हो या एक और एक टर्म यूज़ होता है योगिनी। योगिनी मतलब ऐसे कोई, आजकल तो दुनिया में सब कोई नाम के आगे पीछे योगिनी लगा के बन जाते हैं, वो अलग बात।
इंस्टाग्राम पे
<laughs> मैं उनसे मैं कमेंट नहीं करना चाहता हूँ, जिसको जो अच्छा लगे करे। तो
बायो में लगा दे योगिनी, पर योगिनी बनने के लिए बहुत रूल्स होते हैं।
<laughs> बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म।
ये योगिनी ऐसे है ही नहीं, एक तरह से मान लीजिए कल हम लोग बात कर रहे थे वो बीइंग्स के बारे में ना, तो योगिनी मेरे हिसाब से ज़्यादातर वो औरतें जो योगिनी बनने का लायक है और बन सकती है जो है, वो है कि हायर बीइंग्स जो यहाँ पे आए हैं वही कर पाएगी।
जी जी।
वो ऐसे ऑर्डिनरी सोल उतना ताकत है ही नहीं इसमें योगिनी लेवल तक पहुंच पाएगा। एक योगी और क्रम रहता है ना, योगिनी के नीचे रहता है वीर। कल हम बता रहे थे कि बावन वीर होता है तंत्र में, और वो एक तंत्र का और एक धारा है जिसको कहते हैं साबर तंत्र।
हम्म।
तो साबर तंत्र में ये बावन वीर का बहुत महत्व होता है, पूजा होता है, उसमें हनुमान जी आता है, नरसिंह भगवान आता है, बहुत सारे आते हैं। तो ये बावन वीर जो है ये लोग योगिनी के पैर पकड़ लेते हैं। योगिनी में इतना शक्ति होता है। योगिनी है कि माँ का जो क्लोजेस्ट, सबसे पास जो रहती है, चौ सिक्सटी फोर योगिनीज है, सिक्सटी फोर योगिनी। ये महाविद्या है, मान लीजिए माँ तारा है या माँ काली है या कोई भी माँ छिन्नमस्ता है, कोई भी है, या त्रिपुर सुंदरी है, उनके आसपास चौंसठ योगिनी घूमते रहती है। और उसमें भी ऐसे लेयर रहते हैं, चौंसठ में भी आठ रहते हैं जो एकदम माँ के एकदम करीब है, एकदम उन्हीं लोगों को पता है कि माँ कहाँ पे है, क्या कर, बाकी किसी को पता नहीं है। तो ये जब आप साधना करते हो, ये क्रम जाते जाते आपको हम लोग तो ऐसे एक भक्ति भाव से आप कोई भी मंदिर में जाके मैं थोड़ा हाथ जोड़ के माँ तारा अभी प्रणाम कर लिया, कुछ मेरे को ब्लेसिंग मिल गया, सही बात है। लेकिन साधना उपासना के एंगल से आप जब ये चीज़ को अप्रोच करते हो तब ये आपको पूरा क्रम क्रॉस करके जाना पड़ेगा। इन सबसे आपका आ, कुछ ना कुछ कनेक्शन या इंटरेक्शन होगा, योगिनियों से इंटरेक्शन होगा, योगिनियों को भोग देना पड़ेगा, योगियों रास्ता नहीं छोड़ेगी वो वो ऐसे टेस्ट, यही कल हम बात कर रहे हैं तो टेस्टिंग क्या होता है, ये लोग भी टेस्ट करेगा, ये नेगेटिव नहीं है, ये है कि आपका कमिटमेंट कितना है पाथ में, आप कौन हो, क्यों आना चाहते हो यहाँ पे, आप आप ऐसे ही कुछ घूमने थोड़ी है।
हम्म। हम्म।
और उन लोगों का यही रहता है कि आ, वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं है कि अपने और दस लोग आ जाए तो और भी अच्छा है, पर जितना कम है उतना अच्छा है।
हम्म। हाँ जी।
वही चीज़ वेद में भी हम लोग को मिलता है। कभी कभी देखेंगे आप कि वेद के कुछ पुराणों में ऐसे स्टोरीज आते हैं कि आ, कोई तपस्या कर रहा है, तपस्या में ऋषि विश्वामित्र तपस्या करते करते एकदम हजार साल गायत्री मंत्र के ऊपर उन्होंने तपस्या कर लिया, उसी समय कोई अप्सरा आ गया, कोई आ गया उनका तपस्या थोड़ा भंग करने के लिए। तो वो अप्सरा कौन भेजा है? ना कोई राक्षस, ना कोई असुर, ना कोई भूत प्रेत, ना कोई डेविल डीमन, कुछ नहीं, वो भेजा गया है उस उनका कमिटमेंट देखने के लिए।
हम्म।
अच्छा आप कर पाएंगे कि नहीं, या आपका भ्रमित होता है कि नहीं, आपका तपस्या भंग हो गया, एक सेकंड के लिए भंग हो गया, बस वो रिदम में रहता है। एक साधना में एक समय आता है, आप करते करते देखेंगे कि एक रिदम आ जाएगा, बहुत मज़ा आता है उसमें, मतलब लगता है कि यही लाइफ में और कुछ नहीं चाहिए, आगे जाना पीछे जाना एकदम सब सेट चल रहा है, वो मंत्र शक्ति आपके अंदर काम कर रहा है, सब देवता सही है। उसी समय पे ये जो फोर्सेस है आसपास में, ये जो बीइंग्स है, ये भी देखते हैं आपको, अच्छा ये आ रहा है, अच्छा अच्छा यहाँ तक पहुँच गया, चलो देखते हैं, थोड़ा टेस्ट करके देखते हैं, वो परीक्षा भेजते हैं।
परीक्षा भेजते हैं इनके लिए।
और जो भगवती, जो माँ का जो स्वरूप है, जिनका पूजा कर रहे हो, जो एकदम मेन है यहाँ पूरा चीज़ में, जो मेन, अब तो फाइनली ये चीज़ पूजा ही हो रहा है एक तरह से, उनको पता होता है कि हो क्या रहा है, बट वो इंटरफेयर नहीं करेगी, उनको भी देखना है कि तुम कर सकते हो कि नहीं,
अच्छा अप्सरा आई, चलो देखते हैं क्या होता है।
देखते हैं क्या होता है।
ओके।
और अगर आप टेस्ट क्रॉस कर गए, और टेस्ट एकदम टेस्ट ही होता है, वो आपको बोल के नहीं आएगा, ऐसे समय पे आएगा जब आप मान लीजिए रिलैक्स्ड हो, वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हो, तभी तो टेस्ट हुआ।
हम्म। जी।
आ, अगर टेस्ट आप पास हो गए तो आप नेक्स्ट स्टेज में आप खुद ही पता चल जाएगा वो मंत्र का शक्ति कैसे आपका परिवर्तन ला देगा, लाइफ में परिवर्तन ला देगा। और यही है, अंदर में चेंज होगा तो आसपास सराउंडिंग में भी चेंज होता रहेगा।
जी।
आउटसाइड, बाहर और अंदर, यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे, यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे, बाहर और अंदर का एकदम लिंक है, एकदम लिंक है। आपका कॉन्शियसनेस, क्योंकि चित शक्ति जो मैं बता रहा था, और साधारण भाषा में कॉन्शियसनेस हम लोग अगर यूज़ करते हैं, कॉन्शियसनेस बदलेगा, आसपास में सब कुछ बदलता रहेगा।
हम्म।
ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका कॉन्शियसनेस बदल गया और आसपास में सब एक तरह नहीं। ये ये है कि जैसे कि पहाड़ में आप चल रहे हैं तो आप ए, ए, इतना किलोमीटर, इतना इतना मीटर गए, उतना मीटर गए, तो पूरा सीनरी बदल गया, पेड़ पौधा बदल गया, सब कुछ बदल गया। यही होगा।
हम्म।
उस पाथ के बारे में आपको और कुछ कहना?
हाँ, तो इसी में जो जिस जहाँ से बात चालू हुआ था, तो ये तंत्र साधना के मार्ग में एक जगह पे होता है कि एक एक तरह का तंत्र साधना होता है जो स्मशान में भी होता है, क्रीमेशन ग्राउंड में जाना पड़ता है, गुरु के आज्ञा बिना नहीं।
हम्म जी।
गुरु बताएगा किसमें ये पात्रता है, किसका ये रास्ता है, वो ही जाएगा। बिना वो बहुत ही डेंजरस जगह है और ऐसे घूमने के लिए एकदम ही नहीं जाना है या कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट कर लिया एकदम नहीं करना है ये सब चीज़। गुरु पात्रता जज करके फिर उस गुरु में ये क्षमता होना चाहिए कि अगर कुछ गड़बड़ हो जाए कि वो जगह जो है उसमें माफ़ी नहीं होता है, गलती का एकदम दंड मिलता है वहाँ पे एकदम। हाँ, तो गुरु में इतना क्षमता होना चाहिए कि कुछ गड़बड़ हो गया तो प्रोटेक्ट कर पाए आपको, वैसे गुरु होना चाहिए पहला चीज़। तो उस रास्ता में स्मशान में जाके पूजा होता है, तो कुछ कुछ भगवती का स्वरूप का पूजा, माँ तारा का पूजा होता है, माँ काली का पूजा होता है, भैरव बाबा का पूजा होता है, ये सब और और भी है माँ माता के स्वरूप के। तो वो स्मशानिक जो पूजा होता है उस पूजा का आप एकदम एक्सट्रीम फॉर्म में लेके जाओ तो वो अघोर बनता है। अघोर पात का सबसे इंपॉर्टेंट चीज है स्मशानिक पूजा।
आप मिले हो अघोरी से?
आ, मिला हूँ।
वो आप में ये चीज़ पहचानते हैं कि आप भी तांत्रिसिज्म प्रैक्टिस करते हो?
आ, हाँ, एक तो एक, उन लोगों को तो ये पता होता है। आ, आ, एक बार मैं कामाख्या में था, अम्बुबाची एक फेस्टिवल होता है बहुत बड़ा, आ, वो जून के महीने में 20 तारीख से 26 तारीख तक होता है।
जी। कब?
जैसे कुंभ मेला होता है ना, वो मान लीजिए कि 4 दिन मंदिर बंद रहता है।
हाँ जी।
वहाँ पे माँ माँ का जो गुफा है, गर्भगृह है, वो जो प्रधान जगह जो है, स्थल है, वहाँ से एक एक स्रोत पानी का बहता है। वो पानी जो है उसका रंग जो है लाल हो जाता है। उस 4 दिन मंदिर बंद रहता है और पूरा india में जितने जो कोई तंत्र साधना करते हैं, औघड़ साधना करते हैं, इत्यादि करते हैं, सब उस समय आते हैं। ऐसे लोग जो कभी और बाकी कभी नहीं दिखेंगे आपको, उस 4 दिन वहाँ मंदिर में आएंगे। वो वो एक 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 जगह, प्लेस ऑफ एक रेफरेंस का है वो। इसीलिए कामाख्या, माँ कामाख्या का इतना महत्व है, इतना इतना ये है, इतना मर्यादा है और इतना श्रद्धा है इस रास्ते में, इस पात में। तो उस समय पे मैं गया था काफ़ी सालों समय, और बहुत औघड़ लोग भी आते हैं। तो कुछ आ, कुछ औघड़ लोग आए हुए थे जो किनाराम आश्रम से, काशी में किनाराम आश्रम, किनाराम बाबा एक बहुत बहुत बड़े संत थे, औघड़ संत थे, जो काशी में रहते थे, शायद पंद्रह फिफ्टीन सेंचुरी होगा या ऐसे समय पे। तो एकदम संत थे, जैसे तुलसीदास जी हम लोग मानते हैं कि एक संत है, वैष्णव संत, वैसे औघड़ संप्रदाय में उन बहुत ही बड़ा मान्यता है उनका, एकदम बहुत बड़ा संत थे। तो उनके जो संप्रदाय है अभी भी काशी में है, उनको किनाराम संप्रदाय कहते हैं, और औघड़ साधना करवाते हैं, पूरा गुरु परंपरा चलता है। तो वहीं से कुछ कुछ आए हुए थे आ, कुछ आ, कुछ शिष्य को लेके, कुछ दीक्षा देने के कारण, और उसी समय मेरा कुछ इंटरेक्शन हुआ था। फिर काशी में भी एक आध समय मैं जाता हूँ अपने साधना करने के लिए, एक आध समय मतलब जाता ही रहता हूँ एक्चुअली, करीब ऑलमोस्ट हर साल ही जाता हूँ एक आध बार काशी में, हो ही जाता है मेरा। तो काशी में दो श्मशान है बहुत पुराना, जो महाश्मशान कहते हैं। अच्छा, सब सब श्मशान भी एक तरह का नहीं होता है, जिन लोग तो वहाँ पे वहाँ पे मिल जाता है जो जेन्युइन ऑघर है। ऐसे बहुत सारे हैं कि ड्रेस वेस लगा के घूम रहा है, आ, <laughs> वो हाँ, वो इत बहुत आसान है, आप भी कुछ ड्रेस लगा लीजिए, कुछ इधर उधर विभूति लगा लीजिए बाबा का, कुछ एक rudraksha बड़ा सा लगा लीजिए और एक आध डायलॉग बोल दीजिए, वो आप भी ऑगर बन जाएंगे।
ऐश ऐश लगाते हैं अपने ऊपर।
तो <laughs> ये ये इतना आसान नहीं है, ये आपका साधना सही होना चाहिए।
कैसे पहचानते हैं पर कि असली कौन है?
ये भगवती सिखाएगा आपको कि कौन जेन्युइन है कौन नहीं है। ये ऐसा कोई थंब रूल है ही नहीं।
ओके। जो, जो आगोगरी बाबा आपसे मिले, उन्होंने आपको कुछ बताया? मतलब आप आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि एग्जैक्टली क्या बताया, पर बस थोड़ा बहुत बता दीजिए कि आपको स्पिरिचुअल विद्या दी।
आ, हाँ हाँ, विद्या नहीं, वो एक्चुअली एक से ज़्यादा इंटरेक्शन हुआ है। तो एक बार तो ऐसे ही उनसे बहुत बात हो रहा था, आ, वो भैरव बाबा के उपासक थे और बस जनरल बातें हो रही थी वो। और उस समय पे और एक एडवांटेज मेरा ये भी होता था, अभी तो मैं छोड़ दिया हूँ, पहले मैं सिगरेट बहुत पीता था, तो तो आ, उस अवस्था में जब आप वहाँ पे जब रहते हो कुछ ना, तो आप एक एक सिगरेट ऑफर कीजिए तो वो वहीं से एक मतलब एक आपका जैसे कि एक एक फ्रेंडशिप बन जाता है किसी से। हाँ, तो बाबा जी वो ग्रहण ये लिए, फिर बैठे वहाँ पे, फिर बात करते रहे हम लोग। तो उन्होंने पूछा कहाँ से हो, क्या कर रहे हो यहाँ पे, कितना कौन सा साधना करते हो इत्यादि थोड़ा बहुत। तो उन्होंने आपके बारे में उनके बारे में बताया। आ, उनका पैदाइशी स्मशान में हुआ था, उनके जो पिताजी थे वो भी ऑगर थे। अच्छा, माता भी डिटेल्स पूरा उतना नहीं बताया उन्होंने।
माता।
फिर वो बताया कि भैरव बाबा का वो पूजा करते थे और भैरव साधना के बारे में कुछ कुछ चीज़ उन्होंने मुझे बताया था उस समय पे। नेगेटिव इंटरेक्शन भी हुआ है ऑगर से।
अच्छा, असली आघोरी से।
हाँ मेरा, हाँ हाँ, नेगेटिव इंटरेक्शन यानी एक बार इसका पूरा डिटेल्स मैं नहीं बताऊंगा, बट ओवरऑल स्केच मैं बताता हूँ।
बोलिए बोलिए सर।
मैं कुछ अपना साधना कर रहा था कामाख्या में ही, वही कामाख्या ही है मेरा मतलब सब, वहीं पे मैं जाता रहता हूँ। माँ का पूजा साधना मतलब ये जो आप मंत्र जप कर रहे हो या मेडिटेशन कर रहे हो, ये सब साधना है।
साधना मतलब आप पूजा कर रहे थे?
साधना मतलब एक मतलब एक प्रोसेस जो, हाँ डिसिप्लिन में, एक डिसिप्लिन वे में आप प्रोसेस कर रहे हो।
डिस, डिसिप्लिन।
हाँ, देवता के पास आप जब पहुंच पाओगे या आध्यात्मिक आपका प्रोग्रेस होगा, इसलिए तो कर रहे थे। मुझे याद है एक बाबा जी थे, सडनली आए मेरे सामने, आके ऐसे ही बात करने लग गए और मुझे बोले कि अरे मैं तो तुम्हारे लिए वेट कर रहा था, तुम यहाँ पे हो। अच्छा, बोला अच्छा। तो फिर और दूसरा बात है कि उन्होंने बोलने लगे तुरंत कि मैं क्या मंत्र जप कर रहा था, कौन सा साधना कर रहा था, क्या क्या चीज़ कर रहा था, ए टू जेड एक्यूरेट, एकदम सौ परसेंट एक्यूरेट, सौ परसेंट। और आपको जो है कोई अगर आपके सामने बैठ के ये सब चीज़ ऐसे बोलने लग जाता है, तुरंत आपको लगता है कि आ, कि कुछ तो है ऑब्वियसली, ये तो मतलब फ्लूक से नहीं हो सकता है ना। और इतना तक कि उन्होंने एक, मैं दुर्गा सप्तशती का पाठ करता था उस समय पे, बाकी और भी चीज़ करता था, तो उसमें से एक आध श्लोक जो जिसके ऊपर मैं ध्यान करता था, मैं तुरंत बता दिया कि अच्छा ये वाला श्लोक है, ये ऐसा है, ये अच्छा लगता है, ए बी सी डी सब, ठीक है, एकदम जैसे कि आपको एक इंग्लिश में जैसे कहते हैं ना रीडिंग एन ओपन बुक, वैसे।
हम्म।
तो मैं तो देख रहा हूँ। फिर मुझे बोला कि आ, आ, मैं तुम्हें एक दीक्षा दूंगा विशेष।
मतलब
दीक्षा यानी एक वही है जो तंत्र साधना में दीक्षा चाहिए होता है, टिकट, विशेष दीक्षा, एक विशेष साधना के लिए।
एक टिकट।
तो उन्होंने बोला कि एक विशेष दीक्षा आ, मैं दूंगा, और ये दीक्षा जो है एक स्पेसिफिक कुछ साधना है, इसके लिए ज़रूरत है। तो वो साधना के बारे में मेरा थोड़ा आइडिया था, और अंदर में एक लालच भी आता है। तो कोई आके, और दुनिया का ये नियम है, कोई आके आपको बोलेगा कि अच्छा आप आप ये सब कर रहे हो तो बहुत बढ़िया हो, आपके लिए विशेष दीक्षा आ रहा है, तो आपको एक एक इंपॉर्टेंस का फीलिंग होता है अंदर में, अच्छा that maybe you are special, कुछ तो हो रहा है अलग अलग, तो आप तुरंत हाँ बोल देते हो विदाउट बाकी कुछ जज नहीं करके। लेकिन उस समय पे तो उन्होंने बोला ठीक है, इस समय पे रात को आ, कुछ तांत्रिक दीक्षा होता है जो रात को होता है, इस समय पे एक जगह है वहाँ पे आप आ जाओ, आ, एक अनुष्ठान होगा और वहाँ पे आप दीक्षा के लिए। तो दे रात को ऑलमोस्ट एक डेढ़ बजे मैं गया वहाँ पे जगह पे, स्पेसिफिक जगह, और डिटेल्स वगैरह मैं कुछ नहीं बताऊंगा, बस इतना है कि वहाँ गया पे, जब मैं पहुँचा वहाँ पे देखा कि वो थे, उनके शिष्य थे आ, कुछ इत्यादि, और वो सेटिंग देख के मुझे एक इंट्यूशन जैसा आया कि ये दीक्षा नहीं है, कुछ तो और ही हो रहा है।
आपको डर लगा?
डर नहीं, गुस्सा आया।
आपको डर इसलिए नहीं लगा क्योंकि माता आपके साथ थी?
वो मुझे पता नहीं, मैं बस बता रहा हूँ कि जो हुआ नेचुरली, डर नहीं लगा, गुस्सा आया।
ओके। आपको
हाँ, सडनली एकदम से एकदम कन्विंस था, मुझे पता नहीं है ये क्या हो रहा है, क्योंकि उतना मेरा नॉलेज था नहीं उस समय पे, लेकिन इतना पता है कि ये दीक्षा है ही नहीं, ये तो कुछ और ही कर रहा है ये, और और शायद इफ़ आई, मैं अगर उन कोऑपरेट करता हूँ तो मेरा ही कुछ नुकसान होने वाला है।
क्या हो सकता था नुकसान?
अ, बहुत सारा मेरे हिसाब से ए, ए, कुछ कुछ ऐसे पद्धति है जो अगर अ, किसी के ऊपर किया जाता है, उसके बाद से आप चाहे कितना भी साधना करो, आपका जो शक्ति जो एक्यूमुलेट होता है, कोई भी मेडिटेशन कर रहे हो या जप कर रहे हो, वो किसी और के पास चला जाएगा, वो कहीं पे भी हो दुनिया में। ये सब पॉसिबल है, असंभव कुछ नहीं है दुनिया में। अ, तो लेकिन उस समय मुझे इतना आइडिया नहीं था, बस इतना मेरा I was sure कि ये जो है ये ये सही चीज़ नहीं है, कुछ भी जो भी हो रहा है ये सही चीज़ नहीं है। तो एकदम से गुस्सा आ गया एकदम दिमाग में, और गुस्सा आ गया, मैं उनको बस बोला कि ऐसा है कि जो भी आप कर रहे हो मुझे तो पता नहीं है, लेकिन ये सब एकदम बकवास है। अरे it was very rough manner, मैंने ऐसा मतलब अभी वो रिक्रिएट नहीं कर पाऊँगा, वो लैंग्वेज भी रफ था मेरा उस समय पे। तो <laughs> फिर मैं उनको बोला कि इतना तो मैं गारंटी दे सकता हूँ कि अगर मेरा गुस्सा आ गया, जो देवता को मैं पूछता हूँ वो भी गुस्सा हो जाएंगे और फिर आपका सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। इतना गारंटी मेरा है आपको, आप चाहे कितना भी तंत्र साधना कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, हिमालय के ऊपर भी चढ़ जाइए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा अगर दिमाग ख़राब हो जाएगा, जिनका पूजा मैं करता हूँ वो आपको नहीं छोड़ेगा।
आप किन की पूजा करते थे? ओके, रूप।
माता के कोई <laughs> भगवती के कोई रूप का ही, हाँ, इसीलिए तो कामाख्या में था मैंने इतना जाता रहता हूँ। तो, तो उन्होंने आ, मुझे याद है वो, वो शायद उनका सिक्सटी सेवेंटी उम्र होगा उनका, हाँ, शक्ल याद है मुझे, नाम वाम कुछ याद नहीं है, पूरा शक्ल याद है, अभी भी कभी भी देखूंगा तो मैं रिकॉग्नाइज कर जाऊंगा तुरंत। और क्षमता था उनमें, क्योंकि उन्होंने जो प्रेडिक्शन दिया था देख के एकदम हंड्रेड में हंड्रेड, एक गलत नहीं था। अच्छा, तो उन्होंने देखा मेरे तरफ, सडनली उठ गए, खड़े हो गए, ऐसे एकदम प्रणाम किया। प्रणाम मुझे नहीं कर रहे थे, वो जिनका मैं पूजा करता हूँ भगवती का जो स्वरूप का उनको प्रणाम कर रहे थे। वो बोले ठीक कोई बात नहीं, तुम तुम्हारे रास्ते मैं मेरा रास्ता, और ये चीज़ जो हम लोगों के जो इंटरेक्शन उसको भूल जाओ, दिमाग से एकदम निकाल दो। और अगले दिन दो दिन बाद वो वो भी वही पहाड़ में ही थे, कामाख्या में मैं भी था, तो रोड पे दिख गए, तो वो बस दूर से एकदम प्रणाम करके तुम तुम्हारे रास्ते, बस that was the वो इंटरेक्शन के एंड था। लेकिन उस एक दिन में उनके साथ जब मैं था, वो औघड़ थे, औघड़ इन this एकदम पूरा औघड़ थे। तंत्र साधना को वो चरम अवस्था में वो जो जो जैसा मैं बता रहा था कि स्मशानिक जो साधना होता है उसका एकदम एक्सट्रीम में जब जाता है तो औघड़ साधना बन जाता है वो। तो आ, लेकिन उन उन्होंने जाने से पहले जब उनके साथ मैं बैठा था, सारा दिन बैठा था, तो फ्यूचर का कुछ कुछ प्रेडिक्शन दे के ऐसे ही बात करते करते, उस समय मैं बॉम्बे में था, मैं जैसे पिछले podcast में बता रहा था, तो उन्होंने मुझे बोला कि बॉम्बे जा रहे हो, अच्छा एक काम करो बॉम्बे मत जाओ, तुम्हारा बॉम्बे ख़त्म हो गया टाइम, ठीक है, तुम्हें दूसरे जगह जाना है, इस साल में इतने साल में तुम्हारा ये होगा, एक जॉब लगने वाला है इस जगह पे, ऐसे होने वाला है। फिर उस समय पे मेरा शादी नहीं हुआ था, तो ऐसे सडनली मुझे पूछा कि शादी का क्या सोचे हो? बोले मुझे नहीं करना क्योंकि मेरा रास्ता ऐसे ही है, उसमें तो सांसारिक जीवन कैसे हो। बोले एकदम चिंता मत करो, माँ का इच्छा है कि शादी होगा और इस समय पे होगा और You will get. अच्छा, उसको उनको बंगाली आता था, तो इसीलिए मेरे को बंगाली में वो सेंटेंस वगैरह याद है। तो हमें एकदम निमित्त आ जाएगा, तुमको पता चल जाएगा कि किससे शादी करना क्या, कुछ नहीं करना है तुम्हें, और साधना चलता रहेगा।
बंगाली में सेंटेंस कह सकते हो।
नहीं ठीक है, बट जिस्ट यही है, जिस्ट।
ओके ओके <laughs>
हाँ तो <laughs>
क्योंकि हम बांग्ला ऑडियंस है हमारी बहुत ज़्यादा, पर एनीवे बताइए।
हाँ तो आ, फिर उन्होंने बताया कि ये ऐसे ऐसे होगा, फिर कब जॉब लगेगा, कहाँ से कौन सा शिफ्ट करना है, क्या करना है, आगे जाके क्या होगा। और इतना मैं बता सकता हूँ, उस घटना के चार पाँच साल के बाद भी जब मैं पीछे जाके क्रोनोलॉजी सोचता हूँ तो जो जो चीज़ उन्होंने बताया सब हुआ, एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेटली हुआ। आई उन्होंने बताया कि इस साल में you will meet your wife, एकदम सही बात। I met my wife after, और कौन से जगह पे क्या होगा, कैसे निमित्त होगा, तुमको पता चलेगा कि ये ये जो है देवता का यही इच्छा है, और एक बार तुम्हें समझ में आ जाएगा तो फिर कोई बाधा नहीं है, सो अपने आप से सब कुछ होता रहेगा, ठीक है। और सब चीज़ था, लेकिन फिर भी उनके अंदर वो ग्रीड था, रहता है, human beings are like this. वो हम लोग पूरा जो षड रिपु है, पांच ग्रीड हो या लस्ट हो, ये जाने में बहुत समय लगता है। तो उनको लगा था कि कुछ एक प्रयोग कर देगा उन्होंने, वो कर देंगे तो उसके बाद मैं जो भी साधना करूँगा जहाँ पे भी हूँ उसमें कुछ फ़ायदा उनका हो जाएगा इत्यादि। और इसके लिए उन्होंने झूठ भी बोल दिया कि चलो तुम्हें दीक्षा दे देता हूँ। तो आई मैं तो बस यही मानता हूँ कि माँ कामाख्या उनका ब्लेसिंग था कि कुछ नेगेटिव नहीं हुआ उस समय पे, मैं बच गया। बट I remember that ये सब दीज, ये जो चीज़ बाद में जब सोचता हूँ, एक कहावत था मैं कहीं पे पढ़ा था इंग्लिश में कि जो नेगेटिव एक्सपीरियंस, नेगेटिव चीज़ होता है उसको आप ठीक ढंग से लो तो फिर वो एक्सपीरियंस बन जाता है, आपका विजडम बन जाता है।
हम्म।
हाँ
पता है इस podcast पर बहुत सारे लोगों ने अघोरियों के बारे में बहुत सारी बातें की है। कुछ लोगों ने एकदम पॉजिटिव पिक्चर पेंट की है, कुछ लोगों ने एकदम नेगेटिव पिक्चर पेंट की है। आप पहले ऐसे इंसान हो जिन्होंने एक ग्रे पिक्चर पेंट की है कि हाँ मतलब ये एकदम परफेक्ट भी नहीं है, एकदम बुरे भी नहीं है, कुछ भी हो सकता है।
हाँ हाँ एकदम वही।
क्योंकि
और मैं इनफैक्ट ये आप सही बताया, जब कभी भी ऐसे नॉर्मल डिस्कशन में भी कोई मुझे पूछता है कि औघर के बारे में क्या आ, क्या राय है, मेरा एक लाइन का आंसर है कि मैं वो उस पाथ को रिस्पेक्ट करता हूँ बहुत। ये एकदम जेन्युइन पाथ है, क्योंकि उस पाथ में चल के बहुत बड़े संत भी हुए। अच्छा, जो पाथ पाथ सही है कि गलत है कैसे आपको पता चलेगा? जिस पाथ से संत महापुरुष आए हैं तो वो पाथ सही होगा, वो रास्ता तो जाता ही है करेक्ट डेस्टिनेशन। आप नहीं पहुंचे वो अलग बात है, लेकिन कोई तो पहुंचा है उस रास्ते से, तो उसको तो आपको मानना पड़ेगा, उसको तो उस चीज़ को आपको रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। तो किनाराम बाबा थे और भी उनका और भी बहुत, बहुत सारे औघड़ थे, वो लोग पहुँचे। हाँ, हजार हो सकता है कि दस जन, बारह जन, बीस जन बाकी सब उसको वेस्ट कर रही है, उस पाथ का कुछ नेगेटिव कुछ कर रहा है इत्यादि, वो तो उसका काम है, उसका कर्म है, वो छोड़ दीजिए। जो लेकिन एक भी आदमी उस रास्ते से अगर पहुंचा है तो मतलब उस पर कुछ तो सत्यता है।
हम्म।
हाँ, मैं ये नहीं बोल रहा कि मेरा रास्ता वो है, मैं अपने रास्ते में एकदम स्वस्थ हूँ, एकदम आराम से हूँ, मेरा अच्छा चल रहा है। मैं वैदिक रास्ते को भी रिस्पेक्ट करता हूँ और घर को भी रिस्पेक्ट करता हूँ। और काशी में विश्वनाथ, बाबा विश्वनाथ का यही महत्व है कि शंकर भगवान का तो बहुत सारे रूप है बहुत जगह पे, विश्वनाथ भगवान का यही महत्व है कि एक तरह से एकदम हार्ड कोर वैदिक, ओरिजिनल वैदिक जो पाठ है, मंत्र है, जो सब कोई कर नहीं सकता, वो जो वो कुल में पैदा होगा, जिस गुरु के अंदर जो सीखेगा वो वेद पाठ होगा। और एकदम एक्सट्रीम में औघर है, एकदम पूरा तांत्रिक तंत्र के एकदम एक्सट्रीम, दोनों चीज़ को हैंडल कर सकते हैं विश्वनाथ। बीच में बैठ के भगवान बैठा हुआ है, सब कुछ देख रहा है।
Um, जब लोग ये अघोर या अघोरी शब्द सुनते हैं तो अक्सर मांस के बारे में सोचते हैं, वो भी इंसान का मांस। क्या आपने ऐसे सवाल पूछे उन्हें?
नहीं, बट ये है एक एक वो है कि एक साधना का अंग है। ऐसा नहीं मांस मतलब ऐसा नहीं कि बहुत सारे मांस लेके कुछ आ, खा पी के कुछ मतलब ये कर रहा है, वो नहीं। और एक चीज़ है कि काफ़ी समय पे आपको एक आध किसी ने मुझे भेजा था यूट्यूब वगैरह में कुछ वीडियो चलता रहता है। मेरे हिसाब से औघर ऐसा चीज़ है, बाकी सब नहीं, बाकी सब वैदिक पाथ हो तांत्रिक पाथ हो ठीक है, औघर इतना एक्सट्रीम चीज़ है। अगर अभी कभी भी आपको दिख गया कि कोई आके यूट्यूब में या कोई दस हज़ार लोगों के सामने कि मैं ये कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ, तो आप जान लीजिए कि वो एकदम निम्न स्तर के औघर है। औघर ऐसा रास्ता है जो जितना जितना गहराई में जाता है वो अपने आप को उतना घेर के रखता है, वो सीक्रेट, वो दिखाता भी नहीं है किसी को, ना कोई प्रोपागेंडा करता है ना।
सीक्रेट रखते हैं।
एक बार मुझे याद है, मैं एक बार वो किनाराम आश्रम के जो आचार्य है, जो प्रधान जो है, उन उनसे कहीं मुलाकात हुआ था मेरे कहीं इसमें, तो ऐसे ही मेरे साथ कोई था, तो उन्होंने पूछा कि अच्छा आप लोग आप लोग और मतलब बाकी क्या होता है स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन अपना वीडियो बनाता है, कुछ और लोग आ जाए, ये आ जाए, वो आ जाए, कुछ कुछ चलता रहता है, तो आप लोग क्यों नहीं करते? तो उनका जवाब मुझे बहुत सही लगा। और वो ड्रेस क्या पहने हुए थे, एकदम साधारण इंसान जैसा, जिसको पता नहीं है। मैं जब आया था किसी ने बोला कि वो जो आचार्य हैं, जो मतलब हेड है जो, वो अभी आश्रम में है, तो मैं सोचा कहाँ पे होगा, ठीक है। फिर एक किसी ने बताया कि वहाँ पे खड़े हैं, एकदम ऑर्डिनरी ड्रेस पहन के, ऑर्डिनरी हम लोग का आइडिया होकर मतलब क्या, कुछ कुछ बड़ा सा कुछ <laughs> भयंकर सा ड्रेस पहन के, देवता जितना भयंकर है उससे ज़्यादा भयंकर तो औघर लोग <laughs> ड्रेस पहन के घूमता रहता है, ये वो कुछ आचार व्यवहार को अद्भुत सा होगा, हाँ कुछ कुछ ये, कुछ डायलॉग हो, ये होगा वो होगा एटसेट्रा।
हम्म।
तो ये जो थे एकदम सज्जन जैसे, एकदम नॉर्मल, एकदम चुपचाप खड़े थे ऐसे, कुछ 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 गार्डन में कुछ हो रहा था वो देख रहे थे ऐसे। तो किसी ने उनको पूछा कि आप लोग ये नहीं करते, तो एक सेकंड सोचे उन्होंने, और पान खाते, पान या कुछ खा रहे थे, फिर बोले कि क्या फ़ायदा है, जिसको आना है वो उसका कर्म है वो आएगा, जिसका नहीं आना है नहीं आएगा। मतलब ये एक होता है कि ये जो प्रोपागेंडा होता है कि प्रोपागेंडा मैं वैसे ख़राब नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन एक चीज़ है कि मुझे जल्दी जल्दी उसको बड़ा करना है, कुछ पॉलिटिकल पार्टी जैसा, या अच्छा दस हज़ार में नहीं होगा दस लाख चाहिए, दस लाख में नहीं होगा दस करोड़ लोग चाहिए मेरे को इत्यादि। तो जब इतना बड़ा कुछ हो जाता है तो उसका क्वालिटी भी आपको फिर इंग्लिश में जैसे कहते हैं ना, कॉमन लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर को केटर करता है, वैसा चीज़ आप दे सकते हो।
हम्म।
जो एक्सक्लूसिव है, जिसके लिए बहुत सारा नियम है, डिसिप्लिन चाहिए, वो चीज़ कभी मास हो ही नहीं सकता है।
आप बेसिकली ये कह रहे हो कि अ, अगर आपके स्पिरिचुअलिटी के थ्रू आपको शोहरत चाहिए, फेम चाहिए, तो मतलब शायद आपकी स्पिरिचुअलिटी सही नहीं है।
हम्म। मेरे हिसाब से थोड़ा सा है उसमें।
हम्म।
अब आप सोचिए जनरल एग्जांपल, आप आप तो अ, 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 क्रिया योगा थोड़ा आपको आइडिया है ही क्रिया योगा। तो क्रिया योग में महावतार बाबा जी, इनका उनका महत्व है।
हाँ जी।
तो किसी ने अभी तक देखा है कि वो आए, चलो मेरा एक podcast कर लो या मेरे को थोड़ा इंटरव्यू ले लो, मेरे को थोड़ा चाहिए कि दस जन मेरे को जाने, है ना?
<laughs>
वो वो तो है, कहीं तो कहीं है, उनको सब पता है, वो तो भगवान ही है एक तरह से मान लो, वो तो हम सोच ही नहीं सकते उसकी किस अवस्था में है वो।
हम्म। हम्म। आप ये बेसिकली भी कह रहे हो कि जो साधु हिमालय में एकदम दूर छिपे हुए हैं वो असली साधु होते हैं।
वो बहुत ऊपर स्टेज में है। वह कल एक चीज़ मैं बता रहा था कि ये, ये मान लो कि ज़ीरो से सौ तक, अब मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, ये गलत इसका मतलब नहीं निकाला जाए, मैं जो लोग सुन रहे हैं <laughs> मेरा ओपिनियन है, मानो ना मानो जिसका है।
ये आपका ओपिनियन है?
तो ज़ीरो से हंड्रेड अब मान लो कि पूरा रास्ता है, तो ज़ीरो से हंड्रेड के बीच में आप बीस तीस तक जब जाएंगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ होता रहेगा आपके आसपास, एंजॉय भी करेंगे। आ, उसको आप आ, फिर आ, आपको अगर लगता है कि जो मेरा पाथ है उसको दस जन को बताना है या कुछ आश्रम बनाना है या मुझे और भी लोग चाहिए, एक ऑर्गेनाइजेशन करना है, अच्छी बात है, करो आप इत्यादि एट्सेट्रा। सत्तर के ऊपर जब चले जाते हो आप, तो वो नेचर का नियम है, यू वो आप बाहर में ऐसे आप घूम नहीं सकते ना दस जन को बोल सकते हो।
हम्म।
मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ आपको, ये सत्य घटना है, मेरे एक दोस्त से, दोस्त के पिताजी से मैं सुना था और एकदम रिलायबल चीज़। तो कैलकाटा में एक, बंगाल में एक चीज़ होता है, जनवरी महीने में एक मेला लगता है, वो गंगा सागर मेला कहते हैं हम लोग। तो बहुत साधु संत का आगमन होता है, पूरा india से होता है। तो एक कोई एक संत आते हैं जो बद्रीनाथ से आते हैं, मैंने कभी देखा नहीं, मैं सुना हुआ है, लेकिन जब मतलब उनके साथ और भी लोग थे तो ये मतलब वो बना के नहीं बोल रहे, ये एकदम सही बात बता रहे थे। तो तो वो हर साल आते हैं, तीन दिन रहते हैं, फिर चले जाते हैं। हाँ, और वो बद्रीनाथ से आए, इतना लोगों को पता है, उनका नाम वाम वगैरह कुछ नहीं पता। तो एक दिन वो आए और उनके साथ एक एक या अच्छा इनका जो है उम्र होगा करीब पचास साठ दिखने में जैसे लगता है, और उनके साथ एक एकदम यंग व्यक्ति, मतलब twenty five, twenty four, twenty five होगा, सॉरी, बैठे हुए हैं, मॉन्क के गे, वो गेरुआ धारण किए हुए चुपचाप बैठे हुए। तो और ये बाबा जी जब आते थे, लोग बहुत सारे लोग आते हैं, सबका कुछ कुछ समस्या है, ये है वो है, तो बोलते हैं बाबा जी कुछ कुछ एडवाइस देते हैं, उससे फ़ायदा भी होता है लोगों का, इसलिए भीड़ भी लगता है। तो ऐसे सब बैठे हुए हैं, लेकिन उनके पास जो है वो एकदम शांत, एक बात नहीं कर रहा, चुपचाप, और एकदम यंग लड़का, मतलब लगेगा बीस पच्चीस साल का ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं है। तो सडनली बाबा जी बस इतने बोले कि ये जो है ये भी बद्रीनाथ का है, इन्होंने कभी गृहस्थ का घर देखा नहीं है। अच्छा, गृहस्थ मतलब हाउस होल्डर, उन्होंने हाउस होल्डर का घर कभी देखा नहीं है, मैं इसीलिए उनको लेके आया, बस दिखने के, दिखाने के लिए कि कैसे गृहस्थ लोग कैसे रहते हैं, ऐसे करके। वो वहाँ पे पास में बैठे हुए। तो एक फोटोग्राफर भी था पूरा ग्रुप में, तो उन्होंने अंत में एक फ़ोटो ले लिया कि बाबा जी का एक मतलब एक मेमोरी रहेगा, फ़ोटो लिया। फ़ोटो लेने के बाद सबसे हैरान वाले चीज़ उनको पता चला, फ़ोटो में सबको ये एवरीबॉडी is there पूरा फ़ोटो में, बस वो पच्चीस साल का जो संत गायब, फ़ोटो में नहीं है, है ही नहीं। वो फिर आके बोले बाबा जी ये कैसे संभव है? तो उन्होंने बोला, एक आंसर दिया, जो आंसर आप लाहिरी मशाई भी देते थे, बाय the way Lahiri मशाई का भी यही चीज़, सेम चीज़ वो कर सकते थे, करते थे भी।
हम्म।
उन्होंने बोला कि आपको शरीर दिख रहा है, ये तो आत्मा है, वो बिना उसके परमिशन के आप फोटो लिए तो कैसे दिखेगा आपको? और आपको पता ही नहीं है उनका उम्र कितना है,
<laughs>
पता ही नहीं कौन से युग का है। अब सोचिए, जो आदमी कभी गृहस्थ के घर देखा ही नहीं है, गृहस्थ मतलब हम सब गृहस्थ हैं, सोसाइटी में रहते गृहस्थ ही है। जो आ, ऐसे इंसान जिसका उम्र पता नहीं है, जो गृहस्थ के घर देखा नहीं है, तो फोटो में नहीं आता है, क्योंकि उनका हम लोग बॉडी से आइडेंटिफाई करते हैं बहुत तीव्र अवस्था। आज मेरे को कोई चोट लग गया तो हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, दर्द होगा ना, बॉडी बॉडी से आइडेंटिफिकेशन है। तो ये इस अवस्था में पहुंच गए, ये संत ऐसे अवस्था में जिसका बॉडी से आइडेंटिफिकेशन ही नहीं है। वो तो एक मान लीजिए एक तरह से कि आपके सामने, ताकि आपको घबराहट ना हो इसलिए एक रूप धारण करके बैठे हुए हैं। तो ये सब संत भी है। अच्छा, ये लोग कभी नहीं आते, इन लोगों को ना फेम कुछ नहीं चाहिए वो। लेकिन क्वेश्चन अगर पूछा जाए, ये क्वेश्चन आता है कभी-कभी जब मैं एक एग्जांपल देता हूँ, तो ये फिर करते क्या है? अच्छा, लोगों का कल्याण तो कुछ करे, लेकिन आपको कैसे पता कि कल्याण नहीं कर रहे हैं वहाँ पे बैठ के?
हम्म।
ऐसे ऐसे कल्याण हो सकता है जो सामने नहीं आके भी आपको लग रहा है कि दौड़ भाग करके कल्याण होता है, पीछे से भी हो सकता है। कौन कहाँ से क्या थॉट को कैसे मैंने दे रहा है, कहाँ पे कौन सा मूवमेंट करवा रहा है, कैसे कर रहा है। ये दुनिया एक आइसबर्ग जैसा है, एक परसेंट ऊपर से दिखता है, हम लोग सोचते हैं यही सब कुछ हो रहा है, तो एक एनजीओ खोल लिया, दौड़ भाग कर लिया थोड़ा सा इधर उधर, वो सही है, अपने जगह पे ठीक है। जो कर मेरा हिसाब से यह है कि look at what you are doing, जो आप कर रहे हो उसमें श्रद्धा रखो, बट ये मत सोचो कि यही एंड है, इसके ऊपर और कुछ नहीं हो सकता, यही फाइनल चीज़ में पहुंच गया ना।
आ, धतूरा का नाम सुना आपने?
हाँ हाँ, ब- शंकर भगवान को ऑफर किया जाता है, कुछ महाविद्या साधना में यूज़ होता है।
जितने लोगों से मैंने प्लांट मेडिसिन की बात की है वो सब के सब धतूरा से बहुत डरते हैं।
हम्म। हम्म।
धतूरा भी मतलब गांजे की तरह नहीं है, इन अ वे आयावास्का की तरह है शायद, पर भारत में भी पाया जाता है। अगर आप धतूरा के बारे में गूगल सर्च भी करोगे आपको बहुत डरावनी कहानियाँ मिलती हैं। और कहा जाता है कि यार ये मत करो, और इंग्लिश में धतूरा को डेविल्स वीड कहते हैं।
अच्छा।
आ, कुछ पता है आपको धतूरा के बारे में, या हमारे शास्त्रों में कुछ है धतूरा के बारे में?
हाँ, धतुरा अ, धतुरा का यूज़ होता है पूजा में, लेकिन अ, मैं अ, इस एंगल से नहीं बोल रहा हूँ कि उसको अ, मैंने अ, कोई कंज्यूम कर रहा है और उसमें क्या होता है उसमें मुझे आइडिया नहीं है। लेकिन धतुरा का एकदम यूज़ होता है शिव पूजा में और बहुत बहुत इंपॉर्टेंस है। कुछ कुछ साधना और प्रयोग में धतूरा बिना होगा ही नहीं। शंकर भगवान को दिया जाता है।
इंटरनेट कॉन्टेक्स्ट ये है कि धतूरा एक ऐसी चीज़ है जिसे यूज़ करने के लिए भी एक माध्यम होता है, नियम होते हैं। ऐसी ऐसी कहानियाँ हैं रेडिट पर आ, कि लोगों ने लिखा है कि मैंने धतूरा कर लिया, फिर मेरी नेक्स्ट मेमोरी है कि मैं हॉस्पिटल में हूँ, फिर मेरे दोस्त वहाँ आए, मुझे दरवाजे से वो देख रहे थे मेरे दोस्त, और फिर दीवार और छत पर ऐसे क्रॉल करने लगे मेरे दोस्त।
हम्म।
फिर मैंने फिर से आंख बंद करी, आंख खोली, मैं असल में हॉस्पिटल में था, और आ, मेरे दोस्त आए और मुझसे कहा कि आपने धतूरा लिया था, बहुत कुछ किया आपने, आपने कपड़े उतार दिए, आपने ये किया वो किया, पर मुझे उसकी कुछ मेमोरी नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
और मैंने एक कहानी शेयर की, ऐसे हज़ार कहानी है इंटरनेट पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
धतूरा मुझे खुद पता नहीं क्या, बस ये पता है कि बहुत डेंजरस सब्सटेंस होती है, नहीं कर, करनी चाहिए।
हम्म। हम्म। सो धतूरा अ, अ, जैसे कि कोई गांजा अ, या भांग ले रहा है, धतूरा वैसे ग्रहण करने का क्या इफेक्ट या वगैरह होता है मुझे कोई आइडिया नहीं है, बट इतना ज़रूर है कि धतूरा का पूजा में इस्तेमाल होता है। अच्छा, कुछ कुछ मंत्र है उससे अगर जागृत कोई शिवलिंग है उसमें कोई धतूरा देता है बाबा को तो काफ़ी सारे नेगेटिव चीज़ आपका कम हो जाता है। वो वो प्रोसेस है, ऐसे नहीं है। फिर अ, कुछ महाविद्या जैसे अ, एक महाविद्या है, दस महाविद्या में एक माँ का एक रूप है, अ, काफ़ी डिफरेंट टाइप का है, उनको कहते हैं माँ धूमावती। अच्छा, ए- एक विडो जैसा उनका रूप है, एकदम वाइट कलर का, और एक क्रोज साथ में अ, चलती रहती है।
हम्म।
तो उनका पूजा में कुछ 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 विशेष पूजा होता है शत्रुओं को रोकने के लिए, कभी शत्रु बाधा वगैरह हो रहा है कहीं पे, उसमें धातुरा का इस्तेमाल होता है। और वो भी नॉर्मल धातुरा नहीं, ऐसा धातुरा जो नेचुरली कोई स्मशान में ग्रो किया हुआ है, उसको प्लग करके। और अम, अच्छा, तंत्र साधना में वस्तु का बहुत इस्तेमाल होता है। वस्तु अर्थात ये नहीं कि वो ग्रहण करना है, उसको पूजा में यूज़ करना है। और वस्तु व- अ, अ, ये वास्तु यानी स्पेस का जो बात करो वो नहीं, वस्तु यानी ऑब्जेक्ट। अच्छा, काफ़ी सारे चीज़ है, जैसे पेड़ पौधा जड़ ये वो बहुत सा, सबका अपना अपना महत्व है, सबका अपना स्पेसिफिक नॉलेज है। कुछ देवता के लिए कुछ देना पड़ता है, इत्यादि देना पड़ता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में धतूरा का यूज़ होता है, एकदम होता है, प्रयोग में होता है।
कुछ कुछ मंत्र के साथ और कुछ विधान है उसके साथ दिया जाता है, तो उसमें कुछ स्पेसिफिक रिजल्ट आता है। नॉर्मली रिजल्ट यही होता है कि कुछ नेगेटिव चीज़ को रोकना है या उसको एंड करना है या उसको वैसे कारण के लिए धतूरा का यूज़ होता है।
ठीक। मुझे चक्कर आ रहा है अभी थोड़ा ऑनेस्टली, पर और बातें करनी है आपसे सर। मैं हल्के से थोड़ा ब्लैंक हूँ अभी, क्योंकि मुझे पता है कि आपकी नॉलेज की डेप्थ कितनी है कल की वजह से। हम लोग ने कितने सारे टॉपिक्स के बारे में बात किया।
हम्म।
I hope कि जो लोग ये hindi podcast सुन रहे हैं उन्हें इंग्लिश समझ आए और वो वो भी podcast देखे ये वाले podcast के बाद।
जी जी। हम्म।
और ये मैं थोड़ा सा hindi ऑडियंस को केटर कर रहा हूँ डेफिनेटली, इसलिए शायद मेरे क्वेश्चंस एक तरीके के हैं।
हम्म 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 हम्म।
आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपने एक बहुत अजीब चीज़ कही कल जो मेरे साथ अभी भी है, कि जो लोग पॉलिटिक्स में और जो लोग फिल्म्स में वो लोग तंत्र विद्या को यूज़ करते हैं।
हम्म।
टेलीविज़न में भी जो लोग टेलीविज़न के सबसे बड़ी हस्तियां हैं वो बहुत फेमसली तंत्र विद्या को यूज़ करते हैं। आप कुछ कहना चाहोगे इसके बारे में?
आ, हाँ, आ, बस एक ही लाइन कि इसका कारण ये है कि इनसिक्योरिटी जहाँ पे ज़्यादा है उसको लगता है कि कुछ फ़ायदा हो जाएगा।
<laughs>
<laughs> एकदम एकदम ह्यूमन लॉजिक यही है बाकी जगह पे। इसीलिए मैं जब कभी भी तंत्र के बारे में बात होता है कहीं भी, और सिर्फ यहाँ पे नहीं कहीं और किसी ने पूछ लिया मेरे को, तो वो एक क्लैरिफिकेशन ज़रूरी होता है कि एक है कि तंत्र जो साधारण लोग समझते हैं कुछ इधर kaala jaadu कर दिया या कर ये कर दिया वो कर दिया, कुछ टोना टोटका ये वो, एक ये है। और एक है जो तंत्र का जो मूल स्रोत है जो है देवता उपासना, भगवती का उपासना।
हम्म,
मैं उस तंत्र में ज़्यादा इंटरेस्ट लेता हूँ। ये उसका पार्ट है, ये इसमें आता है, इसमें फ्रिंज है मान लो कि एक तरह से, इसको मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये कोर नहीं है, ये हार्ट नहीं है। अच्छा, आज आप हनुमान जी का पूजा करते हो, हनुमान जी का ऐसे मंत्र है, प्रयोग है जिससे आप शत्रु का एकदम विनाश कर सकते हो। मैं डिटेल्स तो नहीं बताऊंगा पर वो सब होता है। तो कर्मा तो सब जगह पे चल रहा है, कर्मा तो हम लोग बैठ के बात के इसमें भी है
पर इसमें भी कर्मा होता है। अगर आपने किसी और का विनाश आ, करने की कोशिश करी, या अगर आपने किसी और के लिए विश भी किया कि यार इनका डाउनफॉल होना चाहिए या इनको ये फंसने चाहिए, वो थॉट से भी कर्मा होता है, वो सोच से भी कर्मा होता है।
एकदम एकदम।
ये हम्म नहीं बोलो बोलो सर।
लेकिन सॉरी टू इंटरजेक्ट, <laughs> लेकिन आ, एक थोड़ा सा टेंजेंट में मैं जा रहा हूँ।
श्योर।
एक मुझे ऐसा लगता है कि हमारे जो सोसाइटी है, हिंदू सोसाइटी, और लास्ट 2000-3000 साल में उस उन्होंने एक गलती कर दी है कि कर्मा जो चीज़ है इसको बहुत ज़्यादा महत्व दे दिया। अच्छा, महत्व इसलिए क्योंकि सब कुछ में सोचते हैं कि अच्छा इसका कर्म क्या होगा, इसमें फल क्या होगा, इसमें एक आ, आ, करना चाहिए नहीं करना चाहिए। वैसे ठीक है, मैं डिनाई कर्म को मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये बोल रहा हूँ कि पुराने जो टेक्स्ट है, सबसे पुराने, जैसे भगवत गीता मान लो या जो भी है, वो जो एकदम उस समय पे, उसमें आप देखेंगे कि सबसे प्राधान्य दिया गया धर्म को, धर्म के आधार पे कर्म हो रहा है। अर्थात आप यहाँ पे क्या होगा, इंग्लिश में जिसको कहते हैं putting the cart before the horse. आप कर्म के आधार पे सोच रहे हो, अब कर्म के आधार पे गीता को आप सोचोगे तो अर्जुन तो सही बताया था, क्यों मैं मारपीट करूँ, किसी को मारूंगा तो चाहे कोई भी लॉजिक हो, कर्म तो मेरे को लगेगा, तो फिर मैं वापस चले जाऊँ। और भगवान क्या बोलते हैं, भगवान पहले तो उसको जैसे एक मॉकिंग स्टेटमेंट करते हैं कि पंडितों की तरह बात कर रहे हो लेकिन तुम्हारा तो है ही नहीं वो चीज़। हाँ, वैसे उसके बाद एक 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 करके आध्यात्मिक पूरा पूरा स्कीम पूरा समझाते हैं उनको कि क्या है मोक्ष, क्या है। अच्छा, च-, मोक्ष के बाद वो ये नहीं बोलते कि अच्छा मोक्ष ऐसे करके मोक्ष मिल जाता है, जब प्राण ब्रह्मरंध्र से बाहर निकलता है मोक्ष मिल सकता है, तो तुम अभी सब छोड़ के ध्यान में लग जाओ, थोड़ा प्राण बाहर निकल जाएगा वहाँ से, तुमको मोक्ष मिल जाएगा, फिर क्या युद्ध है, क्या ये, क्या फ़र्क पड़ता है कुरुक्षेत्र। ये फिर भी वो बोलते हैं कि नहीं ये युद्ध है उसके। और शुरू में कैसे बोलते हैं कि एक क्षत्रिय के लिए सबसे लज्जाजनक बात ये होता है कि वो युद्ध क्षेत्र से भाग गया, सालों तक लोग बोलते रहेंगे तुम्हारे बारे में, तुम क्षत्रिय हो, तुम युद्ध के सामने मैदान में खड़े होके तुम भाग रहे हो। और उस समय पे ऐसा था कि क्षत्रिय, अ, वो तुम्हारा स्वधर्म है, उसी कुल में तुम पैदा हुए हो, क्योंकि वही तुम्हारा काम है। और तुम्हारा जब पावर है तुम किस काम में इस्तेमाल करोगे, धर्म के रक्षा के लिए तुम इस्तेमाल करोगे। और तुम्हारे, और ऐसे भी कुछ स्टेटमेंट्स है जो, अ, स्त्रियाँ औरतें क्षत्रिय कुल में, अ, अ, रहते थे और उनके जब कोई पुत्र संतान वगैरह होता था तो they used to feel proud, they used to wait उस समय पे लिए कि जब ये मेरा बेटा जो है वो धर्म के रक्षा के लिए युद्ध कर पाएगा, क्षत्रिय का बेटा यही करेगा, वो स्वधर्म था। हाँ, तो फिर भगवान उसको मॉक करता है, बोलता है कि तुम यहाँ से भाग के जा रहे हो, तुम सोच रहे हो अभी कितना ज़माना तक तुम्हारे ऊपर लोग हंसेंगे, ठीक है, तुम क्षत्रिय पैदा हुआ। फिर भी वो बोले ना ना मुझे नहीं करना, मुझे कुछ नहीं करना, मैं तो ये तो मेरा दोस्त है, भाई बंधु है, इससे मैं कैसे कर लूँगा। फिर वो याद दिलाता है कि क्या क्या किया है उन्होंने, और नॉट जस्ट दैट, वो एक योग का क्या मार्ग है, कैसे कर्म करो लेकिन कर्म में निर्लिप्त अवस्था में करो, जो करना है वो तो करना है, वो तो ऐसे भी करोगे तुम, नेचर तो करवाएगा तुमसे, ठीक है, जो तुम्हारे डेस्टिनी में है वो नेचर करवाएगा। अब तुम डिटैच्ड वे में कर सकते हो या उसको अटैच्ड वे में इमोशनली अटैच करके कर सकते हो। अरे मैं बहुत, मैं, मेरे साथ किसी का झगड़ा हो गया, एकदम गंदा है, मतलब ऐसा है, कर्म का मोमेंटम ऐसा है कि मुझे जाके उसको मारना है एक थप्पड़, तो थप्पड़ मारने के बाद दस दिन तक सोच भी सकता हूँ बहुत बहुत बढ़िया थप्पड़ मारा, एकदम एकदम मैंने यही हो गया। या तो तुम जस्ट कंप्लीट जो करना है उसको सोचो मत, दिमाग से निकाल दो पूरा एकदम, उसमें इमोशनली अटैच मत हो, इमोशनल अटैचमेंट नया कर्म का बीज बन जाता है।
हम्म।
और अंत में भगवान क्या बोल रहे हैं, सब कुछ हो जाने के पूरा अठारह अध्याय के बाद भगवान बोल रहे हैं कि जो तुम्हारा मर्जी है अब वो करो, ये नहीं बोल रहा है कि आप युद्ध करो ये करो, बट हाँ उनको तो समझा दिया है पहले एकदम पूरा प्रॉपरली, बोल रहा है कि तुम्हारा जो मर्जी है वो करो। तो मेरा पॉइंट यही है कि पहला चीज़ है धर्म। ये समझो कि स्वधर्म क्या है, कि वो इस कॉन्टेक्स्ट में समय काल पात्रता के हिसाब से क्या धर्म है वो समझो, क्योंकि धर्म तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। धर्म तो तुम्हारा स्वभाव है, नेचर है। जैसे भूख लगेगा खाना खाना पड़ेगा, धर्म करना पड़ेगा। अब धर्म करोगे तो कर्म तो कहीं पे उसका कर्म है कि शैडो है। धर्म अगर धर्म जिसको कहते हैं, वो अगर एक इंसान है उसका शैडो है कर्म, पीछे पीछे घूमता रहता है उसका। अगर आप कर्म के हिसाब से सोचते रहोगे, और ऐसा हुआ भी है बहुत सारे सिस्टम्स में, फिलोसॉफी में कर्म को ही प्राधान्य दिया गया है कि कर्म मुझे, और उस सिस्टम का गोल भी ये रहता है कि फाइनल गोल यहाँ पे कुछ नहीं है, मेरे को बस ज़िंदगी ख़त्म करके मोक्ष निर्वाण जो भी है उसमें प्राप्त करना है। तो उस सोसाइटी मॉन्क के सोसाइटी बन जाता है, उसमें आर्ट कल्चर का क्या फ़ायदा, फाइनली तो फिर मोक्ष में ही जाना है। लेकिन ये था नहीं हम लोग का पहले का जो सिस्टम था ना, ये फिलोसफी था, धर्म सबसे इम्पोर्टेंट था। और हाँ, अब धर्म के साथ कर्म भी आता है, तो उसको तुम कैसे निगेट करोगे? ऐसे जैसे कि एक एंटीडोट ले लिया, एंटीडोट यही है कि वो काम जो कर रहा है करो, थोड़ा डिटैच्ड होके करो और साधना करते रहो। तो डिटैचमेंट एंड साधना एक साथ अगर चलता रहेगा तो देवता कृपा आता रहेगा, वो आध्यात्मिक प्रोग्रेस होता रहेगा, अपने आप से बाकी रास्ता निकल जाएगा। लेकिन कभी ऐसा नहीं होगा कि कर्म नहीं करोगे। इनफैक्ट भगवान तो ये भी बोलता है कि मेरे लिए तो ये सब कुछ करने का ज़रूरत भी नहीं है। कृष्ण यही बोलते हैं कुछ ज़रूरत नहीं है ये सब कुछ करने का, फिर भी तो अवतारित होता है, फिर भी तो आता है, फिर भी तो करते हैं, क्या ज़रूरत है? क्योंकि वो नहीं करेंगे ना फिर तो संत भी बंद कर देंगे काम। और he makes a very beautiful statement, एक जगह पे बोलते हैं कि जो फेमस लोग करते हैं बाकी लोग वो देख के उस हिसाब से प्रेरित होकर काम करता है। अगर सबसे जो प्रधान जो लोग हैं वो उस समाज के जो सबसे बड़े हैं ऊपर है, वो लोग अगर अर्जुन जैसे कोई योद्धा अगर युद्ध क्षेत्र से भाग जाता है उसका क्या परिणाम होगा सोचो। तो यही सब है बहुत कुछ, तो टेंजेंट में थोड़ा चला गया, बट पॉइंट ये है कि धर्म जो है वो प्राधान्य है, प्राइमरी है। धर्म समझना सबसे इंपॉर्टेंट है, कर्म उसके साथ जुड़ा हुआ रहता है। कर्म को नेगेट करना यही है कि धर्म करो थोड़ा सा निर्लिप्त होके। निर्लिप्त कैसे होगे? देवता उपासना करो, तुम्हारा चित्त जो माइंड जो है वो देवता के ऊपर ज़्यादा श्रद्धा भक्ति और अटैचमेंट वहाँ पे ज़्यादा है, मटेरियल से कम है, तो देवता का कृपा भी आएगा और तुम्हारा कर्म वगैरह सब कुछ दे will take care.
इस पूरे podcast में आपने कामाख्या देवी मंदिर के बारे में बहुत सारी बातें की है। बताइए सर, ये एक भारत का बहुत पावरफुल मंदिर है, क्यों?
जी। आ, क्योंकि तंत्र शास्त्र में तंत्र विद्या का एक तरह से उत्पत्ति इस मंदिर के साथ जुड़ा हुआ है और भगवती कामाख्या जो है एक्सट्रीमली माने इतना उनका मान्यता श्रद्धा है जो तंत्र और औघर के पद्धति से जो उपासना करते हैं, तो कि हर हर दो तीन तंत्र के ग्रंथ में एक चैप्टर ही अलग से कामाख्या के ऊपर रहेगा कि क्या है कामाख्या। इनफैक्ट ये भी सिर्फ हिंदू नहीं, एक समय पे नाइन्थ सेंचुरी से पहले कामाख्या मंदिर में इंस्क्रिप्शन के हिसाब से बौद्ध तंत्र भी होता था। तो वो लोग माँ कामाख्या को एक बौद्ध देवता देवी हैं नैरात्मा, उनके रूप में पूजा करते थे। नैरात्मा मतलब जो आत्मा नहीं है, क्योंकि कामाख्या का जो मूल देवी है वो एक तरह से निराकार है, वो गुफा है, अंदर गुफा में भगवती का एक स्रोत बहता रहता है वहाँ पे। और बाकी जगह पे हम लोग नमस्कार करते हैं, माँ कामाख्या का नमस्कार ये होता है, जल स्पर्श कहते हैं, वहाँ पे जल है उसको स्पर्श करना है, उसको पीना है माँ कामाख्या का। और तंत्र शास्त्र के हिसाब से कामाख्या का कोई रेप्लिका है ही नहीं। माने ये कामाख्या में इतना इतना शक्ति है कि वो कोई मेरा अगर दस सर हो तो फिर मैं बता नहीं पाता। अगर मैं रावण की तरह मेरा दस मुंह रहता और दस सर रहता और मैं दस हज़ार साल तक मैं वर्णन करने जाऊँ फिर भी नहीं बता पाऊँगा कि कामाख्या में क्या शक्ति है। वो ये एक पूरा पहाड़, पूरा सिस्टम एक यंत्र की तरह है। बहुत सारे देव देवियाँ हैं, सिर्फ माँ कामाख्या नहीं, बहुत कुछ है वहाँ पे। और हज़ारों साल से जो तांत्रिक सिद्ध पुरुष और साधना करने वाले बहुत बहुत फेमस लोग हैं। एक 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 थे सर्बानंदनाथ ठाकुर, जिनका नाम काफ़ी फेमस है, जो दस महाविद्या का सिद्धि था उनका। फिर ब्रह्मानंद गिरी, बहुत सारे थे। ये लोग सब कामाख्या में जाके साधना करते थे। कामाख्या का और एक महत्व है कि माँ कामाख्या का आइकोनोग्राफी अर्थात मूर्ति जो है, आप देखेंगे तो उनका छः सिक्स फेसेस है, छः फेस है, बारह हाथ है उनका, और वो एक एक पद्म के ऊपर है। पद्म कहाँ है? एक एक श्वेत प्रेत बोलते हैं, श्वेत प्रेत के नाभि से एक पद्म आ रहा है, प्रेत के नीचे एक सिंह है, लायन। और ये जो लायन और जो प्रेत है और श्वेत प्रेत है और जो पद्म है, ये तीन है ब्रह्मा विष्णु महेश्वर। इन तीनों ने रूप बदल के आया है क्योंकि माँ का पा ऐसा शक्ति है ये कि इनका आसन साधारण जमीन पे नहीं हो सकता है, कोई ले नहीं सकता है।
हम्म।
महामाया का एक रूप मान लीजिए, सबसे सबसे आदि रूप एक तरीके से पूरा दस महाविद्या उनके अंदर है, वही से उत्पत्ति है दस महाविद्या का। काली, तारा, भैरवी, छिन्नमस्ता सब है। और एकदम एक बहुत सारे पुराने स्टोरीज भी है। ऐसे माना जाता है कि ऋषि वशिष्ठ जो वैदिक ऋषि थे, उन्होंने ब्रह्मा का मानस पुत्र थे, उनको महामाया का साधना करना था, तो उन्होंने कामाख्या क्षेत्र में आए और बहुत साल से, हज़ारों साल से उन्होंने मंत्र जप किया, वैदिक पद्धति से साधना किया, कुछ नहीं हुआ। तो वो गुस्सा हो गए, गुस्सा होकर वो अभिशाप देने लग गए कि इस इस जो ये साधना है इसको मैं यही कर दूंगा, बंद ही कर दूंगा। तो अब ऋषि का अभिशाप, ऋषि में तो ताकत वही है, साधारण लोग हैं नहीं। तो उस समय पे एक दैववाणी हुआ, आसमान से एक आवाज़ सुनाई दिया उनको और उनको बोला कि तुम सक्सेस तुम्हारा नहीं आया क्योंकि तुम्हारा पद्धति गलत है, ये पद्धति से इस देवी का पूजा होगा नहीं, तुमको सीखना पड़ेगा। एक महाचीन करके एक जगह है जो कहीं टिबेट मान लो या कोई जो स्कॉलर स्कॉलर्स इस चीज़ पे डिबेट करते रहते हैं, मैं उसमें नहीं जा रहा हूँ, बट कहीं टिबेट वगैरह या बॉर्डर एरिया जो पे है उस समय पे वहाँ पे जाओ, वहाँ पे तुम्हें कोई मिल जाएगा जो सिखाएगा। तो वहाँ पे वो जाते हैं, वो देखता है कि वो एक आदमी बैठा हुआ है, बुद्ध के स्वरूप है, लेकिन बुद्ध नहीं है, ये गौतम बुद्ध नहीं है, उनके भी पहले का कोई है जो एक्चुअली भगवान नारायण खुद है, उस स्वरूप में बैठे हुए।
हम्म।
उन विष्णु नारायण बुद्ध के स्वरूप में बैठे हुए, उनके साथ तीन स्त्री बैठी हुई है, वेरी ब्यूटीफुल लुकिंग, और सामने मदिरा है, मांस है, इत्यादि है।
भगवान नारायण मतलब विष्णु भगवान।
तो ऋषि एकदम गुस्सा हो जाते हैं, बोले ये सब क्या है, ऐसे पूजा पाठ थोड़ी होता है। तो फिर एक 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 डिस्कशन होता है दोनों के बीच में, वो बुद्ध रूपी नारायण और इनके बीच में, और वो उनको समझाते कि ये तत्व क्या है, ये पद्धति क्या है, ये वामाचार क्या है, इस, क्यों इसका इस्तेमाल होता है, क्या इसका फ़ायदा होता है। तब उनको दिखता है, इसे पूरा जब उनको समझ में आता है तब दिखता है कि वो तीन स्त्रियां जो थे वो ऐसे और साधारण औरतें नहीं है, वो एक महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती, तीनों रूप उसी में वहीं पे थे। और फिर उस पद्धति से वो साधना करते हैं, कामाख्या में भी करते हैं, तारापीठ में भी आके करते हैं माता तारा का, और ही अटेन्स परफेक्शन, साधना में एकदम परफेक्शन आता है। तो उस पीठ पीठ स्थान का कामाख्या का एक महत्व है कि वो एकदम तांत्रिक पद्धति से पूजा होता है, होता रहा है जब से वो आदि पीठ जब से है, आज भी होता है और फ्यूचर में भी होगा। वही एक आद पीठ ऐसा है, तंत्र पीठ है, जिसको पूरा ही मतलब इतना तक कि जो कामाख्या के जो पुरोहित पांडा है उन लोगों का भी तंत्र दीक्षा बिना वो पूजा नहीं कर सकते। अच्छा, उस क्रम दीक्षा होता है सबका, जिसका जिस चीज़ में दीक्षा है वो वही कर सकता है, जिसको मंत्र जप का दीक्षा है, जिसका हवन का दीक्षा है, जो बलि का दीक्षा है वो बलि दे सकता है, इत्यादि सब है। बलि भी होता है वहाँ पे, कि तंत्र के आचार में बलि का भी महत्व है।
किस चीज़ की बलि होती?
पशु बलि, सब बलि होता है। ऐसा है कि बलि एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक हो जाता है हम लोग के इसमें। शाक्त पूजा में, शक्ति के उपासना में, तंत्र पूजा में बलि का महत्व है। और महत्व ये मेरे कहने से, किसी और के कहने से नहीं, ये शास्त्र के आधार पे है एकदम। और वैदिक क्रम में भी वैसे बलि वैदिक यज्ञ में भी होता था, ये आज का बात नहीं है। तो इसके इस टॉपिक पे काफ़ी सारे बहुत जो रेवर्ड और जो मान्यता वैसे आचार्य जो है पुराने वैदिक क्रम के जो आचार्य कुमारिला भट्ट वगैरह ये बहुत मानते थे। उन मतलब वही एक तरह से मान लो कि उन्हीं के राइटिंग, उन्हीं के ले, लेख से आज वैदिक पूजा पद्धति सब बाकी कर्मकांड बहुत सारे उन्हीं के या फिलॉसफी एक तरह से उन्हीं के राइटिंग से बातें हैं। तो वो लोग जितने आचार्य हैं वैदिक क्रम में, तांत्रिक क्रम में आचार्य हैं, सब बलि को महत्व एक जगह पे दिया है कि देवता के उपासना में जहाँ पे बलि बलि देना है वहाँ पे बलि देना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। या आप बिना बलि के पूजा करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन जो कर रहा है बलि उसको आप नहीं रोक सकते पशु बलि के। लेकिन उसका भी क्रम है, उसका मेथड है। ऐसा नहीं कि किसी कोई भी पशु के अंदर एक लक्षण होगा, कुछ कुछ चीज़ है बहुत सारे। और इनफैक्ट कालिका पुराण में, कालिका पुराण जो नाइन्थ टेंथ सेंचुरी में लिखा गया था वो कामाख्या मंदिर के पास लिखा गया था।
हम्म।
हाँ, स्कॉलर्स के मान्यता ऐसा है। बाय the way Kamakhya का जब बात हो रहा है तो ये कामासूत्रा भी कामाख्या के आसपास ही लिखा गया था।
अच्छा।
हाँ, वात्सायन ऋषि वहीं पे साधना करते थे।
हम्म।
हाँ, तो आ, कालिका पुराण में एक, एक चैप्टर ही है जिसको कहते हैं रुधिर अध्याय। रुधिर मीन्स ब्लड, तो इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो ब्लड एपिसोड्स। सो बलि क्या है, कब देना है, कैसे देना है, किस किसका क्या बलि हो सकता है इत्यादि बहुत सारा नियम है बलि <clears throat> बलि का। और, और कौन दे सकता है। आ, माँ तारा का एक, जैसे माँ तारा का भी बात हो रहा था, माँ तारा का एक स्तोत्र है बहुत फेमस, तो उसमें एक लाइन है बलि होमा प्रिया, जो ऐसा देवी है जो बलि पसंद करती है, जो हवन पसंद, बलि होम प्रिया। और ये बलि प्रिया, रक्त प्रिया, मांस प्रिया, ये चीज़ बार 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 काली, तारा, कामाख्या इत्यादि कुछ भगवती का स्वरूप है जिसमें ये है। और और ये चीज़ समझना इम्पोर्टेंट है हम लोगों को कि देवता उपासना में जिसका जिनका पूजा कर रहे हो उनको क्या चीज़ पसंद है वो आपको करना है, ना कि आपको जो चीज़ पसंद है। अर्थात मैं शंकर भगवान का पूजा कर रहा हूँ तो मुझे बेलपत्र देना है, अभिषेक करना है शिवलिंग पे। विष्णु भगवान का पूजा कर रहा हूँ तुलसी तुलसी देना है, क्योंकि उनको ये चाहिए। अगर शंकर भगवान को आप तुलसी दीजिएगा तो आपका पूजा सक्सेसफुल नहीं होगा। ऐसा नहीं कि शंकर भगवान आके आपको कुछ डांटने वाला है, तो उतना भी पावर किसी में नहीं है, लेकिन कोई आपका सक्सेस नहीं होगा। तो देवता उपासना ये है, देवता उपासना का पद्धति ऋषियों ने देके गया है, उसी पद्धति से होता है। तो भगवती का जो स्वरूप है, कुछ कुछ स्वरूप है, महाविद्या स्वरूप है, उनमें बलि का प्रथा ऋषियों ने बोल के गया है।
हम्म।
और उसमें दो तरह का भी बलि है। अच्छा, वेजिटेरियन बलि भी हो सकता है बाय the वे, जैसे कि कामाख्या में ये है इक्षुक, इक्षुक यानी शुगर केन, शुगर केन का बलि होता है।
जे क्या? ओके।
एक चीज़ होता है बंगाली में हम लोग बोलते हैं चाल कुमरो, मुझे पता नहीं hindi में इसको क्या कहते हैं। चाल कुमरो का बोल एक तरह का सब्जी होता है।
आलू की तरह?
आ, नहीं, राउंड
पंपकिन।
एक तरह का पंपकिन, हाँ कद्दू, हाँ ये शायद एक तरह का, मुझे एग्जैक्ट ये पता नहीं, लेकिन उस उसका बलि होता है एकदम।
कद्दू।
तो स्पेसिफिक इंग्रेडिएंट्स, नींबू का बलि दे सकते हो आप, अच्छा जायफल का बलि दे सकते हो आप, सबका अपना अपना स्पेसिफिकेशंस है, अर्थात कब किसका किस चीज़ का बलि देना है। जैसे कि एक एग्जाम्पल इसमें कालिका पुराण में लिखता है ऐसे कि अगर वेजिटेरियन जो इंग्रेडिएंट है उसका बलि दे रहे हो तो वो निवृत्ति मार्ग का हो गया, अर्थात आपको अंदर में मेडिटेशन करके आपको कहीं एक तत्व को रियलाइज़ करना है, डेप्थ में कहीं जाना है, तो आप वेजिटेरियन चीज़ का बलि दे दिया, ठीक है। अच्छा, आप अगर शक्ति को बाहर प्रोजेक्ट करना है, क्योंकि तंत्र मार्ग में ये नहीं बोल रहा कि सिर्फ आंख बंद करके ध्यान से नहीं होगा, आप बाहर भी शक्ति होगा, अंदर भी शक्ति होगा, बिना शक्ति के शिव भी शव हो जाएगा, ठीक है। तो you are not to become a doormat. शक्ति का यही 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 शक्ति इज पावर, ठीक है, पावर लेकिन at the control of the divine, not to be misused, ठीक है। तो बाहर में आपको अप्लाई करना है जब पावर कुछ कुछ जगह पर, वहाँ पे बलि का, पशु बलि का विधान तो एकदम है। और
आप आपने देखी है पशु बलि कभी?
हाँ हाँ बहुत बार।
देखने का एक्सपीरियंस कैसा रहता है?
कुछ नहीं, वो तो जैसे it's a matter of habit, दस दिन देखोगे ग्यारह दिन you won't even blink.
एक शॉट में होती है बलि?
एक शॉट में बलि होना चाहिए। और एक खर्ग जो जिससे बलि होता है माँ का, वो अच्छा, जो फैमिली बलि देता है उसी फैमिली में बलि चलता रहता है, उसका जो बेटा होता है वही बलि देता है एक एटलीस्ट, और उस उसमें विशेष दीक्षा होता है। बलि देने से पहले वो खर्ग का पूजा किया जाता है, और जो पशु है उसका भी थोड़ा सा माला दे के, एक सिंदूर दे के, एक मंत्र से पूजा किया जाता है। इनफैक्ट बलि से पहले टेक्निकली प्रॉपरली बलि अगर दिया जाए तो बलि से पहले एक संकल्प लिया जाता है। संकल्प अर्थात आप देवता को बोल रहे हो कि मैं ये उत्सर्ग आपको कर रहा हूँ, ये बलि उत्सर्ग कर रहा हूँ। वो संकल्प ठीक से लिया गया, तुरंत मान लो कि वो इंग्लिश में जैसे कहते हैं कि it is an accomplished fact, वो बलि हो चुका है ऑलरेडी, वो बस अभी विधा, वो बस मैकेनिकली काम बाकी है, लेकिन हो गया है बलि, खत्म हो गया। वो मोमेंट आप बलि उत्सर्ग कर दिया देवता के नाम पे, वो गया। और बहुत सिर्फ ये नहीं, आ, आ, बलि में बलि जो वो जो खून आता है बलि में बाहर, माने जो ये होता है उसको कुछ विशेष बलि का पूजा होता है, उसमें ऐसा है कि वो वो खून ज़मीन में टच नहीं हो सकता, उसके पहले उसको लिया जाता है और लेके सीधा गर्भगृह में माँ के पास लिया जाता है। कुछ मंत्र होता है, कुछ दिया होता है इत्यादि के साथ उनको ऑफर किया जाता है। उसके सामने बैठ के एक विशेष पूजा होता है। माँ दुर्गा का पूजा में भी बलि का विधान है, इसको कहते हैं बलि विधान। अर्थात अपने मर्जी से नहीं हो रहा है, ये जो शास्त्र के आधार पे है। सेवन सेवेंथ नहीं एक्चुअली सॉरी फोर्टीन सेंचुरी में एक बहुत ज्ञानी पंडित हुआ करते थे, जिनके लिखा हुआ अट्ठाईस पुस्तक के आधार पे पूरा धर्म का जो भी काम होता है बंगाल ईस्टर्न india में उन्हीं के लेख से आता है। उनको कह, उनका नाम था रघुनंदन भट्ट, बहुत ही बहुत ज्ञानी थे। तो उन उन्होंने ये भी लिख रहे, वो तो इतने भी लिख रहे कि दुर्गा पूजा पद्धति वगैरह बहुत कुछ लिख रहे हैं। तो सात्विक उपाय में भी माँ दुर्गा का अगर पूजा हो रहा है तो अष्टमी के दिन बलि मैंडेटरी है।
और, उम, और भी उनके और भी उग्र रूप में पूजा होता है, उसमें तो और भी बलि देना पड़ेगा इत्यादि। तो, अ, बलि तंत्र पूजा में एकदम है, मैंडेटरी है। और इनफैक्ट इतना भी है कि आप अगर बलि तंत्र के आधार पे पूजा कर रहे हो तो तंत्र में इतना भी बोलते हैं कि कुछ देवता जिसको बलि देवता बोला जाता है, अर्थात बिना बलि दिए वो संतुष्ट नहीं होंगे। अच्छा, उनको अगर आप दक्षिणाचार पद्धति से तंत्र साधना कर रहे हो, अर्थात जहाँ पे मीट, अ, फिश वगैरह का इस्तेमाल नहीं होता है, उसमें भी आपको टोकन बलि देना पड़ेगा। तो बलि क्यों देते हैं, ये चीज़ लोगों में बहुत कन्फ्यूजन रहता है और ये इतना आसान समझना नहीं है, क्योंकि एक, एक तरह से मेरे हिसाब से कि एक, अ, अ, there is, एक, एक तरह से एक काफ़ी ब्रेन वॉशिंग भी हुआ है लोगों को कि ये बहुत ख़राब चीज़ है, ये सुपरस्टिशन है। और ये चीज़ चालू हुआ था ब्रेन वॉशिंग की जब ब्रिटिश ज़माना था, तो मिशनरीज वगैरह आते थे तो वो तो ये क्या कर रहा है ये सब सुपरस्टिशन। और उस ज़माने का चाहे जो भी हो, एनवायरनमेंट ऐसा था कि सब कोई सोचते ने एक, एक सबकॉन्शियसली आपको ये आइडिया था कि आप, यू, आपको उस, उस पैरामीटर में आपको मेजर करना है अपने आप को। तो आप भी बोल, बहुत सारे लोग जो लीडर्स थे हम लोगों के, वही बोलने लगे कि ये सब चीज़ ख़राब है, बेकार है इत्यादि। ना बेकार है ना ख़राब है, आप उसका एग्जाम्पल आप देखोगे तो तब पता चलेगा कि क्यों इसका, क्यों, what is the use, इसका यूज़ क्या है। वो ऐसे नहीं, वो जब तक इस्तेमाल में नहीं आएगा वो समझ में नहीं आएगा वो चीज़। और, अ, बलि का और एक एडवांस वर्जन होता है जो, हाँ, जो साधारण लोग उपासक नहीं कर पाएंगे। अ, साधना आपका ठीक चल रहा है, आपका भगवती का साधना, जो बलि लेते हैं, बलि देवता है वो, अ, और भगवती का पूजा में तो बलि का एकदम है ही शक्ति पूजा में। अच्छा, जो पशु का बलि होगा वो खुद ब खुद आएगा आपके पास। आ, वो आपका पावर अगर वैसा है, उस आप उतना एनर्जी आप जनरेट कर पाते हो अपने पूजा में, वो ऐसे भी उपासक है, वो लोग सामने इतना आसानी से नहीं आते, पर वो ऐसे पूजा करेंगे, वो बलि का पशु अपने आप से आएगा, उसके शरीर में लक्षण होगा और वो एक पूजा करेगा, बलि को टच भी नहीं करेगा पशु को, पूजा करेगा, उसको उत्सर्ग कर देगा कि माँ तुम्हारे लिए है ये। विद इन सात दिन दस दिन के अंदर वो पशु का प्राण चला जाएगा। कैसे मृत्यु होगा वो देख के आप, जिसको ये नॉलेज है वो देख के बता सकता है कि ये कौन सा रूप है माँ का जिसको बलि दिया गया है।
वो कोई भी पशु हो सकता है?
नहीं, वो स्पेसिफिक, हाँ, उसका भी बहुत स्पेसिफिकेशंस है, बहुत स्पेसिफिकेशंस है।
ओके,
और एक,
शायद अगर हमने पशु के नाम लिए we can fall into trouble.
हाँ हाँ, तो that is specifications है बहुत सारा। और दूसरा मेरा हिसाब से एकदम सिंपल यही है कि uh, कुछ दिन पहले मैं एक रिपोर्ट देख रहा था कहीं पे कि uh, अमंग हिंदूज, मैं हिंदू कम्युनिटी की ही बात कर रहा हूँ, तो non vegetarian eating has increase, उसका परसेंटेज ऑफ पीपल जो नॉन वेजिटेरियन है वो इंक्रीज होता जा रहा है या डेकेड आफ्टर डेकेड। ओके, कुछ कुछ दिन पहले एक रिसर्च मतलब पेपर में ही देखा था मैं। तो ये एक चीज़ है कि एकदम साधारण अंडरस्टैंडिंग ये है कि आप जो चीज़ ग्रहण करते हो, खाना खाते हो या जो भी हो, उसमें जो बेस्ट है, उत्कृष्ट सबसे चीज़ है, वो चीज़ आप भगवान को दो। जो जो देवता को आप पूजा करते हो, माँ को पूजा करते हो, तो वो आप अगर मीट खाते हो तो आप तो ज़रूर बलि होता है आपका, फिर वो तो फिर एक ही बात है। या मैं ये मान सकता कि पूरा अगर समाज जो है हमारा सब वेजिटेरियन कल बन गया है तो मैं मान सकता चलो ठीक है मैं वेजिटेरियन बन गया पूरा समाज, तो मुझे बलि नहीं देना है, तो फिर भी एक कहीं ना कहीं, पर उसमें भी दिक्कत यह है कि शास्त्र में वेरी सही मैंने एकदम क्लैरिटी इतना तक दिया गया है कि जो आचार्य, पूर्वाचार्य, पूर्व के जो महान आचार्य थे, जिनके बातों पे और जिनके शास्त्रों के आधार पे सब पूजा पद्धति पूरा चलता है, तो वो इतना बोल रहे हैं कि बलि अगर सही ठीक जगह पे दिया गया, जो पशु है उसका जो सोल है, भगवती खुश होकर उसको एक रिबर्थ दे देता है, हायर रिबर्थ, ताकि वो और भी जो फ्रीडम उसको नहीं था पशु योनि में जो जन्म हुआ था उससे वो आगे चला जाए। और जिसने ये पूरा चीज़ को फैसिलिटेट किया, अर्थात जो उपासक है, उसको भी ब्लेसिंग मिलता है क्योंकि माँ खुश हो जाती है। तो ये चीज़ देखने के लिए, समझने के लिए पहले एक, एक आर्गुमेंट कभी-कभी आता है लोगों में कि अच्छा माँ है, कैसे बच्चे का बलि ले सकते हैं, पशु तो सब सबका ही माँ है। तो इसमें यह है कि वो माँ तो ज़रूर है, लेकिन वो ह्यूमन बीइंग जैसा नहीं है। तो हम लोग माँ भगवती का सबसे कॉमन एक श्लोक है, सृष्टि स्थिति विनाशानंग शक्ति रूपे सनातनी। सृष्टि स्थिति विनाश तीनों चीज़ वो कर सकती है। ये सिर्फ सृष्टि और स्थिति में रोक जाने से नहीं होगा, विनाश भी करती है वो। और उपासक वो है जो तीनों स्टेट में उनको उपासना कर सकता है, तीनों अवस्था में ही उनको पूछता है, तीनों अवस्था में ही उनका भक्ति रखता है। ऐसा नहीं ओनली जब सब अच्छा चल रहा है, सब बढ़िया है, वो विनाश कहाँ गया, विनाश तो लिख के दिया है उन, तो वो भी करती है वो।
हम्म। हाँ, <laughs> फिर से एक इंफॉर्मेशन की बॉम्ब आप फेंक रहे हो हमारे पे sir, but I appreciate it. ये आखिरी सवाल है सर, ये hindi podcast में आपने इतनी सारी विद्या इकट्ठा कैसे की?
यस, ये तो कुछ अपना आ, साधना है सबसे पहला चीज़, और प्लस मैं अपने आप को स्कॉलर नहीं समझता हूँ, स्कॉलर हूँ नहीं, मैं स्कॉलर नहीं हूँ, लेकिन आ, पुस्तकें बहुत पढ़ता रहता हूँ। साधना के रेलिवेंट जो है, चाहे वो गीता है और चाहे तंत्र है, चाहे पुराण है इत्यादि है, और श्री अरबिंदो जैसे महान व्यक्तियों का जो थॉट्स है वगैरह पढ़ते हैं और कॉन्टेम्पलेट करते रहोगे, साधना करते रहो अपने आप से। मेरा ऐसा मानना है कि अगर जल्दबाजी में नहीं रहो, जल्दबाजी में तो सिर्फ दो मिनट का मैगी बनता है, बाकी और कुछ नहीं होता है। आराम से अगर रहो, हड़बड़ी ना करो, तो अपने आप से, जैसे इंग्लिश में एक शब्द होता है, मेरे को उसका hindi या बंगाली पता नहीं है, एपिफेनी, फटाक से एक दिमाग में ना, जैसे ट्यूबलाइट, जैसे कार्टून में दिखा था, ट्यूबलाइट ऑन हो जाएगा, कुछ एक प्रॉब्लम चल रहा है, अच्छा ये ऐसा है वो ऐसा है, what is the right answer to this, का सही आंसर क्या है। और इस, इसमें भी नहीं फंसना है कि अच्छा मुझे आंसर किसी को सुना के दिखाना है कि मैं कितना जानता हूँ, किसी दिखाने वाला कोई है नहीं। तुम अपने आप सेटिस्फैक्शन के लिए बी क्यूरियस और क्वेश्चन पूछते रहो अपने आप से जब तक पूरा सेटिस्फैक्शन नहीं आता। और वो राइट आंसर जब आता है ना, एक, एक मेरा ऐसा लगता है कि राइट आंसर तुम्हारे अंदर नहीं आता, कुछ और प्लेन है जहाँ पे है, तो वो देखता है कि तुम्हारा क्यूरियोसिटी कितना है, पेशेंस कितना है, पात्रता कितना है।
हम्म
पात्रता सबसे इंपॉर्टेंट है दुनिया में। पात्रता है तो एक समय पर टंग करके दिमाग में आ जाएगा, और आएगा तो एक फीलिंग अलग, तब you know it कि यही है आंसर, यही है सही जवाब, यही है पूरा जो स्कीम चल रहा है या पूरा आपका जितना जिग्सॉ पजल है यही बैठ, बैठता है फिट ऐसे ऐसे करके।
हम्म।
सो
आ, हमारे चौथे एपिसोड के बाद मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि खुद को मुझे लाइफ में बहुत खालीपन महसूस हो रहा था पिछले दो तीन महीनों से, क्योंकि जो मेरे ख्वाहिशें थी वो सारी पूरी हो गई, कुछ ख्वाहिश नहीं थी, और इसलिए मुझे ये लग रहा था कि यार मैं अब लाइफ में क्या करूँ नेक्स्ट।
हम्म हम्म हम्म
मटीरियली सब अच्छा चल रहा है, मुझे कुछ ख्वाहिश बची नहीं है।
हम्म
स्पिरिचुअली शायद कुछ खालीपन फील हो रहा था जो मुझे समझ नहीं आ रहा था, और कल के तीन podcast के बाद और आज के चौथे podcast के बाद मुझे इतने सारे आइडिया मिल चुके हैं, जवाब मिल चुके हैं, अम, ऐसे ट्यूबलाइट मिल चुकी है खुद के रास्ते के लिए।
हम्म हम्म <laughs> ट्यूबलाइट।
आ, क्या मैं तांत्रिक बनने वाला हूँ? मुझे पता नहीं।
<laughs>
<laughs> नहीं नहीं, पर आपने डेफिनेटली मुझे बहुत कुछ सिखाया, तो थैंक यू सर.
हम्म
जैसे कि कल थी काल भैरव जयंती, आ, और एटलीस्ट मेरी लाइफ में बहुत कुछ चेंजेस आ चुके हैं कल के बाद, एक दिन में ही।
जयंती। हम्म हम्म हम्म
आ, बस यही कहना चाहूँगा कि तारा दिव्याय नमः,
हम्म तारा दिव्याय नमः। माँ तारा का कृपा रहे सबके ऊपर। और भगवत माँ तारा तो सब पूरा ब्रह्मांड का मालिक है एक तरीके से, वो चाहती है तो एक सेकंड में होता है। सबसे सबसे बस एंड करने से पहले यही है कि महाविद्या में सबसे तीव्र, सबसे फास्टेस्ट इज हर कृपा, सबसे जल्दी आता है। बाकी थोड़ा टाइम लेते हैं, वो बहुत जल्दी आता है। वो
यानी कि उनकी उनका आशीर्वाद।
उनका आशीर्वाद और उनका जो पोस्चर है, यही सब तो आइकोनोग्राफी जो होता है, जो मूर्ति रहता है ना, उसका जो हाथ कैसे, ये इत्यादि कैसे, उसके ऊपर आपको सब इन्फॉर्मेशन रहता है जिसको पढ़ना आता है। माँ जो हम लोग जो जिस रूप में माँ तारा को पूजते हैं, उसके उनका जो ध्यान श्लोक वगैरह होता है उसमें उनका प्रत्यालित पदार्पितंग, प्रत्यालित पद एक, एक स्टैंस है। स्टैंस यानी एक तरह से पैर कैसे रहेगा, कौन सा पैर आगे कौन सा पैर पीछे। तो वो जो, वो जो स्टेप है जिसमें जिन स्टेप में वो खड़ी रहती है, उसका अगर आप संस्कृत टेक्स्ट वगैरह में पीछे जाएंगे तो वो उसका डेफिनेशन ऐसा होता है कि जैसे एक आर्चर जो, जो तीर ये करता है ना, आर्चर, तो आर्चर जिस अवस्थ पोज में खड़ा रहता है और तीर छोड़ने के बाद उसका जो पोज रहता है, इसका मीनिंग क्या हुआ कि उनका ब्लेसिंग पहले से ऑलरेडी निकल चुका है। You have to be ready to take it. She is that fast.
okay. Uh, मैं माँ तारा का ये मैं माँ तारा की ये मूर्ति अभी उठाऊंगा बहुत रिस्पेक्ट के साथ, सम्मान के साथ, क्योंकि हमारे साथ माँ तारा रही है इन podcast में।
यस,
क्या बताना चाहोगे इस मूर्ति के बारे में?
it's very beautiful. बस
आप पकड़ोगे?
नहीं, ठीक है ये।
ओके। ये मैंने इसलिए उठाया है क्योंकि मैं स्ट्रांगली ये मानता हूँ कि कुछ कुछ स्पिरिचुअल टोटम्स होते हैं, यानी कि कुछ चीज़ें होती है, और ये हर धर्म में होता है।
हम्म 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 एकदम। और मा जी जी राइट राइट हाँ हाँ हाँ।
इस इस्लाम में तावीज़ें होती है, क्रिश्चियनिटी में रोजरीज होती है, हमारे धर्म में मूर्तियाँ होती है, बुद्धिज्म में मूर्तियाँ होती है।
और ये बौद्ध माँ तारा का फॉर्म है। उन्होंने उन उनमें तो माँ तारा का बहुत महत्व है और 21 फॉर्म है माँ तारा का, तो इट्स वेरी ब्यूटीफुल.
इस इस वाले मूर्ति में मुझे इतना पावर महसूस क्यों फील होता है?
शायद कुछ कनेक्शन है, शायद आप थोड़ा सा आप अगर कंटिन्यू करते हैं कुछ भी थोड़ा सा ध्यान और सिंपल नाम मंत्र से ही माँ का जप वगैरह करते हैं कुछ समय तक, तो बाकी तो माँ जाने, इट इज़ हर कॉल. वो हम लोग तो थोड़ा ज़्यादा से अपने बुद्धि से थोड़ा इतना तक बता सकते हैं। फाइनली देवता जो है वो ऑटोमेशन नहीं है ना सॉफ्टवेयर है, पर्सनालिटी है, कॉस्मिक पर्सनालिटी वैसा है। तो उनका जब मर्जी होगा वो खुद ही आपको बता देगी कि क्यों, क्या है, क्यों आपके पास आया है।
मेरे पिताजी पिछले 12 साल से मुंबई में नहीं है और उन्होंने ये शायद तिब्बत से आ, लिया था, पता नहीं कहाँ से, लद्दाख या Tibet, one of the two, और ये उनके स्टडी में पड़ी हुई थी।
अच्छा।
तो जब मैं उनके स्टडी में एक दिन खुद पढ़ाई कर रहा था तब ये मिली, मैंने देखा और एक कनेक्शन फील हुआ। ये हमारे पहले वाले स्टूडियो में भी रखा था मैंने एज अ शो पीस, पर पता नहीं जब हम उस स्टूडियो को क्लियर कर रहे थे तो आ, मुझे ये मूर्ति अपने साथ लेने की वो ख्वाहिश आ, मेरे दिल में मुझे फील हुई। यहाँ भी एज अ शो पीस रखी हुई थी माँ, और फिर एक दिन देखते ही देखते मैंने उन उन्हें उठा मेरे रूम में रख दिया, और बहुत ज़्यादा गहरा बॉन्ड अब फील होता है मुझे इस मूर्ति के साथ। ये मेरा एक बहुत पावरफुल स्पिरिचुअल टोटम बन चुका है, पता नहीं क्यों। और आ, मुझे ये पता नहीं था कि आप भी तारा माँ के एक भक्त हो, तो बहुत कूल है कि आपसे इनके बारे में मुझे सीखने को मिला।
<laughs> हाँ।
और just thank you sir.
Thank you for inviting me.
अगर इनकी पूजा मैं कर रहा हूँ, मुझे कुछ जानना चाहिए और कुछ वार्निंग्स?
नहीं, अभी के लिए तो इस मंत्र से मैं तो कोई वार्निंग नहीं है। ये तो नाम मैं पहले बताया था, नाम मंत्र, नाम मंत्र कोई भी कर सकता है माता का, या तो सिर्फ ये नहीं, 108 जो तारा देवी का नाम है वो भी कोई पाठ कर सकता है।
हाँ जी।
हाँ, वर्ण, वर्ण बाकी नियम वगैरह आता है। अगर तांत्रिक पद्धति से आप माँ का पूजा करो तब कुछ कुछ नियम है उसमें, कुछ ये है इत्यादि। बट अभी तो बस आ, मेरे हिसाब से कोई भी उनका अगर सिर्फ नाम का ही जप करता है, थोड़ा सा करते रहता है रेगुलरली, कुछ ब्लेसिंग फील तो होगा। She is very kind.
ये चार podcast मेरे सबसे बड़े ब्लेसिंग्स थे sir. Thank you, means a lot.
Thank you, नमस्ते।
नमस्ते। तो दोस्तों ये था आज का एक भारी एपिसोड rajarshi nandy सर के साथ। अगर आपको इस सब्जेक्ट के बारे में और जानना है, हमारे इंग्लिश podcast पर इन्हीं के साथ हमने चार और एपिसोड्स बनाए हैं, उन्हें जाके देखिए। अगर आपको डर लग रहा है, अगर आपको ये जानना है कि आपकी स्पिरिचुअलिटी की जर्नी की शुरुआत कहाँ से होनी चाहिए, आई हाईली रिकमेंड आप Level SuperMind को डाउनलोड कीजिए। पिछले दो सालों से हमने इस ऐप पर बहुत ज़्यादा मेहनत की है ताकि बहुत सारे लोगों की मेडिटेशन जर्नी की शुरुआत इस ऐप से हो जाए, लोगों की मंत्र बेस्ड मेडिटेशन की शुरुआत इस ऐप से हो जाए। डाउनलोड कीजिए और इस ऐप से सीखिए। उसके लिंक दिए गए हैं नीचे। हमें ये बताइए कि hindi में आपको राजर्षि सर से और क्या जानना है, क्योंकि जल्द ही राजर्षि सर trs पर लौट कर आएंगे। इनके साथ बहुत सारे इंग्लिश वीडियो बनाने, इनके साथ बहुत सारे hindi वीडियो बनाने। हमें बस ये बताइए कि आपको इनसे और क्या सीखना है। हमारी ऑडियंस हमारे लिए भगवान है, तो जो भी आप बोलोगे हम उसी टॉपिक्स को लेकर और podcast बनाएंगे rajarshi nandy सर के साथ। थैंक यू, ग्रो करते रहो लाइफ में। trs बहुत ही जल्द लौट कर आएगा।